दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को दिखाएगी द जोश, हाउस द जोश। सबसे पहले तो ये बताओ कि जोश कैसा है, हाई है कि नहीं है। आज संडे है और संडे को भी अगर आप लोग अपना जोश जो है वो हाई रख पा रहे हैं तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है, क्योंकि अक्सर लोग संडे को मज़े में उड़ा देते हैं कि ठीक है आज तो संडे है मज़ा कर लेते हैं। मज़ा करना है पर लेकिन पूरा दिन जो है वो धुएं में नहीं उड़ाना है, क्योंकि पूरा दिन अगर धुएं में उड़ा दोगे तो फिर आप लोग अपनी जो एक पंक्चुअलिटी होती है, जो डिसिप्लिन होता है, जो रेगुलरिटी होती है, उसको मेंटेन नहीं रख पाओगे। तो वो काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो अपना दिन एक बैलेंस तरीके से आप लोगों को लेकर चलने में हेल्प करेगा INA important news analysis, जिसको आप लोग बैलेंस डाइट भी बोलते हैं। तो ये उसमें काफ़ी बड़ा रोल प्ले करता हुआ आप लोगों को नजर आएगा। अच्छे से एंजॉय करेंगे। बैलेंस डाइट का मतलब ये है कि सब कुछ आप लोगों को इसके अंदर देखने को मिलेगा। काफ़ी अच्छे से हम लोग यहाँ पर इन चीज़ों को सबको एंजॉय करते हुए यहाँ पर नजर आएंगे। तो ये जो पर्टिकुलर वीडियो होता है ये आप लोगों का भरपूर रहता है, जिसमें प्रैक्टिस रहती है हर तरीके से, खासकर एमसीक्यू की प्रैक्टिस जो कि एग्जाम में बहुत फायदेमंद रहती है। इसी के साथ में आप लोगों की आंसर राइटिंग की भी रहती है। एक इंपॉर्टेंट बात मैं आप लोगों को यहाँ पर बताऊंगा, आप लोगों के लिए जो बेसिकली कल शाम एमसीक्यू की वीडियो अपलोड कर दी है और ये सीरीज़ हमारी चल रही है जो कि सैटरडे में शाम को आती है। तो यहाँ पर आप लोगों का टेस्ट नंबर टेन हो चुका है यहाँ पर, ये इसको जाकर देखिएगा, पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा इसकी। और इसी के साथ में जो सितंबर, अक्टूबर, नवंबर की जो मंथली करंट अफेयर आती है उसकी पीडीएफ आप लोगों की प्रोवाइड करा दी गई है, ये बची हुई थी यहाँ पर, तो ये आप लोगों की प्रोवाइड करा दी गई है। बाकी सारी पीडीएफ आप लोगों को यहाँ पर इकट्ठे मिल जाती हैं। तो Study Lover Veer का ऑफिशियल पेज है, यहाँ से जाकर इसको डाउनलोड कर लेना, ये आप लोगों को देखने को मिल जाती है। आंसर राइटिंग ग्रुप में जब आप लोग जाएंगे, आप लोगों को पता है कि आप लोगों को एस्से दिया जाता है, खासकर जो सैटरडे को। तो यहाँ पर आप लोगों का निबंध दे दिया गया है, सैटरडे को आप लोग निबंध लिखा कीजिए। और संडे का आप लोगों का एथिक्स का क्वेश्चन रहता है, ठीक है, जो कि आप लोगों का खासकर स्टेट पीसीएस और UPSC में पूछा जाता है, तो वो भी पोस्ट करूंगा। हालांकि पहले मैं सैटरडे में ये आप लोगों को एस्से दिया करता होता हूँ ओनली, पर लेकिन आप क्वेश्चन भी दे देता हूँ, जिसको लिखना होगा तो क्वेश्चन भी लिख लिया करो, बाकी एस्से तो रहता ही है। और एथिक्स का एक टॉपिक आप लोगों को संडे में मिलता है। ये दो चीज़ आप लोग जरूर अपनी लाइफ का पार्ट बनाइए, ठीक है। इससे आप लोगों की प्रिपरेशन और अच्छी होगी और आप लोग और अच्छे से चीज़ों को हैंडल कर पाएंगे। एक और छोटी सी बात यहाँ पर, SLV पीडिया पर आप लोगों को रेगुलरली आर्टिकल पोस्ट किए जाते हैं। खासकर अगर बात करें तो आप लोग इनको देख सकते हैं हिंदी और इंग्लिश में। और एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, यहाँ पर डेली एक एडिटोरियल भी यहाँ पर पोस्ट किया जाता है जो कि आप लोग पढ़ सकते हैं अपना, और इससे आप लोग अपनी इंग्लिश भी इंप्रूव कर सकते हैं, ठीक है। एटलीस्ट एक आर्टिकल आप लोग पढ़ा कीजिए, जिससे आप लोग अपनी लाइफ में जो वोकेबलरीज वगैरह हैं, या फिर जब आप लोग सी सेट का पेपर दे रहे होंगे तो उस टाइम पर आप लोगों की अंडरस्टैंडिंग जो है वो काफ़ी डेवलप होने वाली होती है, ठीक है। तो इसको लाइफ का पार्ट बना के चलिए। ये एक कोटेशन आप में से ही शेयर की गई एक बच्चे के द्वारा, बोला कि सर इसके बारे में आपकी क्या राय है।
जब बात ज़रूरत की हो तो जुबान सबकी मीठी हो जाती है, ये रियलिटी है। अगर आप लोग देखोगे अक्सर आप लोगों की प्रॉब्लम के टाइम पर बहुत कम लोग ऐसे होंगे जो आप लोगों के पास में नजर आएंगे, पर लेकिन जब आप लोग अच्छी लाइफ जी रहे होगे, आप लोगों के पास में सारी चीज़ें होंगी, तो लोग यानी कहते हैं कि एक तरीके से मधुमक्खी की तरह आप लोगों के पास में भिन भिनाते हुए नजर आएंगे, जैसे गुड़ के ऊपर मक्खियाँ आ जाती है। तो असलियत में असली लोगों की पहचान आप लोगों को तब होती है जब आप लोग प्रॉब्लम में होते हो। अगर उस टाइम पर इंसान जो है वो आप लोगों के साथ में खड़ा हुआ है तो वो इंसान एक्चुअल में जो है वो आप लोगों के साथ में रहने वाला है, तो उस इंसान पर आप लोग ट्रस्ट कर सकते हैं। पर लेकिन उस इंसान के ऊपर ट्रस्ट नहीं करना जो कि जैसे ही प्रॉब्लम आया और वो गोली कल्टी मार वाली बात हो गई वहाँ पर। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को लाइफ में ना जब भी प्रॉब्लम आती है ना, इन रियलिटी में आप लोगों को बताऊं, वो आप लोगों को बहुत अच्छे अच्छे लेसन देकर जाएगी, वो आप लोगों की बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग डेवलप कर कर जाएगी, वो आप लोगों को इन रियलिटी लाइफ कैसी होती है वो सिखा कर जाएगी। तो इस असलियत में प्रॉब्लम आप लोगों को एक प्रोडक्टिव और एक ऐसा सुलझा हुआ इंसान बनाने की कोशिश करती है जो कि आप लोग आने वाली लाइफ को और अच्छे से एंजॉय कर सकते हो। तो इसलिए प्रॉब्लम को अपना दोस्त मानो यार, प्रॉब्लम तो बेस्ट होती है आप लोग की ज़िंदगी को इंप्रूव करने के लिए। और ये चीज़ें अक्सर आप लोगों को सीखनी है। कई बार हम लोग इमोशनलिटी में होकर उनको इग्नोर कर देते हैं, वही सबसे बड़ी गलती करते हैं। तो इमोशनलिटी को अपनी सिचुएशन के ऊपर हावी नहीं होने देना है, कोशिश करो उसको अंडरस्टैंड करने की। हालांकि आसान नहीं है, बोलना आसान होता है, पर लेकिन जब करोगे इसको तो भाई साहब पसीने छूटते हैं। कोई इंसान अगर धोखा दे दे तो ये लगता है यार पता नहीं मतलब किस ऐसा इसने कैसे कर दिया, ठीक है। तो वो ट्रस्ट इंसान का ऐसा बना रहता है ना कि ये ऐसा कर ही नहीं सकता या सकती, पर लेकिन जब कर जाता है इंसान तो लगता है उसको पचाना मुश्किल हो जाता है। फिर सोचते हैं चलो यार कोई नहीं माफ़ कर दो, पर फिर से करेगा वो दोबारा, फिर से कर सकता है आगे चलकर। तो आप लोगों को चीज़ों को अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि सामने वाले का नेचर कैसा है। अगर उसके नेचर में है ये तो फिर सामने वाले को जो है साइड में कर दो, पर लेकिन अगर लग रहा है कि हाँ ठीक है एक, एक बार गलती हो गई, एक चांस दे दिया, तो फिर आप लोग उसको देख सकते हैं। तो ये एक इंसान जो होता है वो उसके अंदर की फितरत आप लोगों को पहचाननी पड़ेगी कैसा है, ठीक है। बाय मिस्टेक कुछ हो जाता है तो एक अलग बात है, पर लेकिन फितरत ही ऐसी है अगर उस इंसान की, तो फिर क्या कर लोगे। तो आप लोगों को इमोशनल और इमोशनल इंटेलिजेंस में आप लोगों को डिफरेंस करना पड़ेगा। और ये आप लोगों को लाइफ में एक अच्छा, अगर आप लोग एक लीडर बनना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए डीएम बन गए, IPS बन गए, एक अच्छी पोस्ट पर जा रहे हो, वहाँ पर बहुत काम आएगी आप लोगों को ये सारी चीज़ें। तो इनको सिखाने के लिए ज़िंदगी में जो भी प्रॉब्लम आती है उनसे सीख कर आप लोगों को चीज़ें आगे लेकर चलनी है, है कि नहीं। तो ये बातें आप लोग हमेशा ध्यान रखिएगा। आज का शेड्यूल बनाया कि नहीं बनाया? बनाना है बिल्कुल अच्छे से फॉलो करना है, तभी जाकर चीज़ों को अचीव कर पाओगे। और कल के आंसर जो हैं अच्छे से आप लोगों ने दिए, काफ़ी अच्छे से, जो नीतीश हैं उनके द्वारा बहुत ही डिटेल में, बहुत ही प्यारे हिंदी में आंसर लिखे गए, बहुत ही तसल्ली में। जाकर देखना, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। नीतीश कुमार के आंसर देखिएगा आप लोग यहाँ पर, बहुत ही मतलब तसल्ली में आंसर दिए गए, मतलब देखकर नहीं, कई सारे बच्चों के आंसर ऐसे होते हैं, कुछ के इनके आंसर आप लोग हमेशा देखिएगा हिंदी में और कई बार इंग्लिश में दोनों पोस्ट करते हैं, और हिंदी में तो इनको रेगुलर आंसर देखने को मिलेंगे, पर जिस तसल्ली में आंसर देते हैं लगता है कि बैठकर उनके ऊपर मेहनत की गई है। तो ये होते हैं इन रियलिटी जब ढंग से आंसर आप लोग देखोगे तो इनके ऊपर आप लोग जरूर फोकस करा करो, तो अच्छा लगता है जब इतनी तसल्ली में आप लोग काम करते हो, ठीक है।
तो आज का दिन अच्छे से यूटिलाइज करना है, ओके। और हाउस द जोश, जोश तो बिल्कुल हाई रहना चाहिए, उसमें तो कोई कमी नहीं होनी चाहिए। और अगर कमी होगी तो फिर से आप लोगों को रिकॉल करना है कि क्यों आखिर कमी हो, क्योंकि टारगेट आपका है, ज़िंदगी आपकी है, संवारनी आपको है और इंजॉय आप लोगों को करनी है, तो कमी का तो कोई मतलब ही नहीं बनता है। तो अच्छे से चीज़ों को एंजॉय करके चलना है, ठीक है। बना लिया आज का शेड्यूल, और फिर वही बात, अपना शेड्यूल ढंग से लेकर चलो और जो भी मैं आप लोगों को डेली एक्सरसाइज देता हूँ वो किया करो, ठीक है। खासकर जैसे मैंने बोला था, कोई भी काम स्टार्ट करने से पहले चार पांच गहरी सांस ले लिया करो। जैसे कि कल भी हम लोगों ने किया था, चलो आज फिर करते हैं, मज़ा आया था <laughs> चलो करते हैं। गहरी गहरी पांच सांस लेना, उसके बाद में देखना एनर्जेटिक अंदर से फील करोगे आप लोग, ठीक है। थोड़ा होल्ड करा करो दो तीन सेकेंड, लास्ट वन। इसको लाइफ में अपना पार्ट बनाओ और फिर देखो कितना अच्छे तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को जो है एक एनर्जेटिक वे में बेसिकली एंजॉय कर पाते हो। क्योंकि मेन जो काम होता है ऑक्सीजन का वो एनर्जी मेंटेन रखने का होता है। जब आप लोगों की बॉडी के अंदर एनर्जी रहेगी तो हर काम जो है आप लोग अपना अच्छे से करते हुए नजर आओगे, ओके। सबसे पहले तो बधाई हो, हिमाचल प्रदेश और गुजरात दोनों के अपने चीफ मिनिस्टर जो हैं वो मिल गए हैं यहाँ पर, अब ओथ लेने वाले हैं। तो खासकर अगर बात करें जो भी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी, जैसे आप लोग देखते हैं यहाँ पर जब चीफ मिनिस्टर बनते हैं या फिर मिनिस्टर बनते हैं स्टेट में या फिर सेंटर में, उनके एटलीस्ट आप लोगों को नाम याद हो जाने चाहिए। रीज़न क्या रहता है, वो रेगुलर न्यूज़ में आएंगे तो एक एक कॉमन अंडरस्टैंडिंग के तौर पर बुलाए तो इतना आप लोगों को जस्ट पता ही होना चाहिए कम से कम, ठीक है। कई बार कई सारी ऐसी सिचुएशन बनती है कि ये कई नाम आ जाता है कि ये कौन है यार, पता ही नहीं रहता है। तो ये नहीं, कई बार जो बैठे होते हैं दोस्तों के बीच में भी ये लगता है इसको तो कुछ पता ही नहीं है, ठीक है। तो ये आप लोग कम से कम याद रखिएगा। तो सुखविंदर सिंह जो है यहाँ पर वो हिमाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर बन रहे हैं और इसी के साथ में यहाँ पर जो भूपेंद्र पटेल हैं वो यहाँ पर गुजरात के चीफ मिनिस्टर कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों के नाम जो है आप लोग याद रखिएगा। दोनों राज्य में अभी इलेक्शन में जो भारतीय जनता पार्टी है वो यहाँ पर गुजरात में जीत कराई और हिमाचल प्रदेश में जो पावर में आ गई है वो आ गई है कांग्रेस पार्टी।
कई जगह बाई इलेक्शन भी हुए। बाई इलेक्शन का मतलब क्या होता है, कई सारे बच्चों को इसके बारे में आइडिया नहीं होता है। बाई इलेक्शन का मतलब ये होता है कि जब अपना टर्म पूरा किए हुए ही, किए बिना ही एक इंसान जो है वो पोस्ट से गायब हो जाता है। गायब हो जाता है क्यों बोला, इसके पीछे रीज़न है। आप लोग गायब होने का मतलब यहाँ पर समझ सकते हैं। एक तो इंसान ने अपने आप ही अपना इस्तीफा दे दिया, ये पोस्ट मुझे पसंद नहीं है, आथू मुझे पॉलिटिशियन बनना ही नहीं है, मैं जा रहा हूँ, ठीक है। ऐसा रेयरली होता है, ठीक है, <laughs> ये नॉर्मली देखने को नहीं मिलेगा। दूसरी कंडीशन ये है कि उस इंसान के ऊपर करप्शन के चार्ज लगे और उसकी वजह से वो इंसान जो है वो पोस्ट छोड़ के चला गया, ठीक है। और तीसरी कंडीशन ये है, वो तो अपने हाथ में नहीं है, वो इंसान जो है वो एक तरीके से अपना शरीर जो है वो त्याग के चला गया, यानी कि अस्थि चरम में देह ममम तामे ऐसी प्रीत, ठीक है। तो यानी कि अस्थि और जो चरम से यानी कि हड्डियों से और जो खाल मांस से बना हुआ शरीर है उसकी एक तरीके से डेथ हो गई। तब यहाँ पर अगर ये सिचुएशन बनती है तो उस एरिया में बाई इलेक्शन होते हैं। अगर इलेक्शन होने में एक साल जो है उससे कम का टाइम हो तो वहाँ पर बाई इलेक्शन नहीं होंगे। अगर एक साल से ज़्यादा का टाइम है तो बाई इलेक्शन होंगे, क्योंकि फिर तो इलेक्शन होनी है। तो यहाँ पर अगर मान लीजिए कोई दो साल तक काम किया उसने उस एरिया में और फिर उसके बाद में इनमें से तीनों में से कोई कंडीशन होगी तो वहाँ के लोगों के लिए बाई इलेक्शन कराना जरूरी हो जाता है। क्यों? क्योंकि मान लीजिए अगर कोई आज की डेट में, मान लीजिए आप लोग देखिए जैसे कि गुजरात में इलेक्शन ही है, गुजरात में मान लीजिए कोई एरिया है पर्टिकुलर, जैसे कि अहमदाबाद वाला एरिया हो गया, ठीक है। तो मान लीजिए वहाँ पर कोई पर्टिकुलर एक एमएलए है जो विधायक साहब हैं, उनकी डेथ हो गई। अब यहाँ पर दो, अभी स्टार्टिंग में उनकी डेथ हो गई दो महीने बाद ही। अब यहाँ पर पूरे पाँच साल वो सीट खाली तो रहने वाली है नहीं। क्यों? क्योंकि उन लोगों को भी रिप्रेजेंटेशन चाहिए ना असेंबली के अंदर में। अगर उन लोगों की रिप्रेजेंटेशन नहीं रहेगी असेंबली के अंदर में तो फिर उन लोगों को एक तरीके से आप लोग सोच सकते हैं हम लोगों ने डेमोक्रेसी में इंक्लूड ही नहीं किया। क्यों? क्योंकि उनको कोई रिप्रेजेंट ही नहीं कर रहा है। वहाँ पे जो चुनकर आए थे उनकी डेथ हो गई या रिजिग्नेशन दे दिया, कोई रीजन हो गया, तो ये सिचुएशन है। तो सबकी रिप्रेजेंटेशन होना जरूरी है, इसीलिए बाई इलेक्शन बीच में कराने पड़ते हैं, ठीक है। तो बाई इलेक्शन वाला कॉन्सेप्ट आप लोग जरूर याद रखिएगा, इसके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। बाकी यहाँ पर मतलब जो भी आप लोग के चीफ मिनिस्टर कैंडिडेट हैं दोनों राज्य में, कितने खुश हो इनसे, कोई और होना चाहिए था या फिर जो मिल गए हैं उनसे आप लोग खुश हो? <laughs> बाकी आप लोग ये बताइए, अच्छे से देखो करो यार, ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आप लोगों को एक पाँच साल तक आप लोगों को बेसिकली इंजॉय करनी है, ओके। बाकी एक बात करें यहाँ पर तो एक काफ़ी इंपॉर्टेंट जो मुद्दा है यहाँ पर, खासकर बात करें साइक्लोन, तो ये साइक्लोन का नाम आप लोग याद रखिएगा, ये अभी रिसेंटली काफ़ी लार्ज स्केल पर इंपैक्ट डालता हुआ नजर आ रहा है, जिसका नाम है यहाँ पर मानदूस, ठीक है। तो ये साइक्लोन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। ये कई सारे एरिया है, खासकर तमिलनाडु में काफ़ी ज़्यादा इंपैक्ट डाल रहा है। अगर जाओगे तो बे ऑफ बंगाल वाली साइड में आप लोगों को यहाँ पर ये साइक्लोन देखने को मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पर तमिलनाडु वाला रीजन हो गया, खासकर ये जो बे ऑफ बंगाल वाली साइड होती है यहाँ पर, जिसको आप लोग ईस्टर्न घाट आप लोग यहाँ पर बोलते हो, तो इसमें साइक्लोन ज़्यादातर यहाँ पर डेवलप होते हैं। एक तो टेम्परेचर जो है वो काफ़ी कंफर्टेबल रहते हैं यहाँ पर एक तरीके से, जिसकी वजह से साइक्लोन जो है यहाँ पर डेवलप हो, हो पाते हैं। और यहाँ पर जब भी साइक्लोन होते हैं तो इस रीजन में काफ़ी नेगेटिव इंपैक्ट डलता हुआ आप लोगों को नजर आएगा। इसीलिए आप लोगों ने देखा होगा अक्सर अलर्ट इशू किया जाता है जब भी साइक्लोन आते हैं, पर फिर भी कई सारे लोगों की डेथ हो जाती है। जैसे अभी यहाँ पर साइक्लोन के आने से पाँच लोगों की जान चली गई तमिलनाडु के अंदर में।
और जब साइक्लोन आता है तो बहुत सारी बर्बादी होती है, खासकर जो कोस्टल एरिया में लोग रहते हैं उनकी तो खासकर लाइफ जो है वो अस्त व्यस्त हो जाती है। बहुत सारे लोग जो होते हैं वो फिशिंग के ऊपर डिपेंड रहते हैं, यानी कि फिश पकड़ के खाना और उसको बेचना, उसी से उनकी रोजी रोटी चलती है, पर वो कंप्लीट नहीं हो पाते, जिसकी वजह से दिक्कत देखने को मिलती है। और भी बहुत सारे रीज़न रहते हैं जिसकी वजह से यहाँ पर इनके बारे में बात की जाती है। तो ये तो कम से कम आप लोग इसके बारे में आइडिया रखें कि इम्पैक्ट क्या क्या होते हैं, सड़कें, बिजली, एक तरीके से खाना दाना पानी की सप्लाई जो होती है, मतलब एक नॉर्मल लाइफ जो होती है, एक सस्टेनेबल लाइफ में काफ़ी बड़ा डिस्ट्रक्शन आप लोगों को देखने को मिलता है। सोचो उस पर्टिकुलर एरिया में आप लोग डीएम बने हुए हो, यहाँ पर आप लोग एसपी बने हुए हो, तो आप लोगों की बहुत बड़ी रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि किस तरीके से जो लोग होते हैं वहाँ पर उनको प्रोटेक्ट करना है। तो इसीलिए यहाँ पर ये सारा चीज़ जो आप लोगों को डिजास्टर मैनेजमेंट वाला टॉपिक पढ़ाया जाता है ना, ये ये सारी चीज़ें इसीलिए पढ़ाई जाती है क्योंकि ये सारी चीज़ें कल को अगर आप लोग होगे अगर किसी पर्टिकुलर एरिया में, तो इन सब चीज़ों से आप लोग भी जूझते हुए आगे बढ़ोगे। तो ये काफ़ी एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ से निकल कर आती है, ठीक है। तो ये आप लोग समझिएगा, कई बार इस तरीके की चीज़ें देखने को मिलती है। एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक कई दिनों से यहाँ पर न्यूज़ में चल रहा है, रसिया के तेल के ऊपर कैप लगा दी गई है। कैप का मतलब क्या होता है? कैप का मतलब ये होता है कि इतना आप लोग इसका, जैसे नहीं यहाँ पर बोला है कि मार्केट में जो है एप्पल का प्राइस जो है वो इतना रहेगा, ठीक है। तो इस तरीके की कैप यहाँ पर रख दी गई है। तो यहाँ पर ये 60 जो डॉलर पर बैरल की कैप यहाँ पर लगा दी गई है। तो रशियन जो जो रशियन ऑयल है, क्रूड ऑयल है, उसके ऊपर में तो ये कई सारी इस तरह की हरकतें की जा रही है जी सेवन कंट्रीज की वजह से। मतलब ये बिल्कुल ऐसे होगा कि माल मेरा है, मार्केट में मुझे लेकर जाना है, अपना माल बेचना है। कोई दूसरा इंसान अगर कहने लगे कि इससे ज़्यादा या फिर कम में माल मत बेच देना, अरे भाई साहब मेरा है, मेरा मन कर रहा है, फ्री में दूंगा तो तुमको क्या दिक्कत हो रही है यार, मतलब मुझे जब प्रॉब्लम नहीं है तो फिर तुमको क्या प्रॉब्लम है, आप लोग पहले तो ये बताओ। तो ये जो वेस्टर्न वर्ल्ड है ना, जिसमें आप लोगों को ये यूरोपियन यूनियन और खासकर US से आप लोगों को नजर आएगा, ये ये देश ऐसे हैं जो कई बार अपनी दादागिरी चलाते हुए नजर आते हैं। अभी रसिया के साथ में भी ऐसे ही कर रहे हैं। रसिया को बिल्कुल घुटनों पर लाने की सारी कोशिश इनके द्वारा की जा रही है। हालांकि इनकी कोशिश और तरकीबें जो हैं वो काम नहीं आ रही है, जिसकी वजह से इनकी इंसल्ट बहुत ज़्यादा हो गई है। इवन यूएसए के जो लीडर हैं यहाँ पर जो बाइडन साहब, वो जब सऊदी अरेबिया में गए, इनके द्वारा बोला गया एक तरीके से कि जो तेल जो है वह है उनके प्राइस वगैरह हम लोग कंट्रोल कर लेंगे, पर रसिया और यूक्रेन की जैसे लड़ाई होती है तो इनकी सारी कोशिशें धरी की धरी रह गई, जिससे ये रिक्वेस्ट करने गए वहाँ पर भी इनकी रिक्वेस्ट जो है वो काम नहीं आई, क्योंकि जो जो बाइडन जब सऊदी अरेबिया के जो किंग मोहम्मद बिन सलमान से मिले तो उनका पुराना दुश्मनी चल रही थी, क्योंकि जब यहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप पावर में थे तो सलमान ने एक पर्टिकुलर जर्नलिस्ट को जाकर जो है यानी एक तरीके से ख़त्म करके पानी में बहा दिया था। तो जो बाइडन बोले थे अगर हम पावर में आएंगे तो यहाँ पर सबक सिखाएंगे मोहम्मद बिन सलमान को। तो सलमान ने बोला ठीक है आओ पावर में देखते हैं तुम हम हमारा क्या करते हो। तो वही बात हुई, अभी यहाँ पर इनकी अच्छी खासी इंसल्ट हो रही है, तो उस इज्जत को बनाए रखने के लिए कुछ भी करते जा रहे हैं, ठीक है।
इसकी वजह से यहाँ पर अभी रशिया के ऊपर जो कैप लगाया जा रहा है तो वो आने वाले टाइम में बोला जा रहा है कि बहुत ही बड़ा एक प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। ऑयल मार्केट में ऑयल का प्राइस जो है वो आप लोगों को बढ़ता हुआ यहाँ पर नजर आ सकता है और भी कई सारी रीज़न यहाँ पर क्रिएट हो सकते हैं, खासकर इन सब कंडीशन की वजह से। तो ये कहीं ना कहीं एक माहौल क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है, ऐसी बातें यहाँ पर बोली जा रही है। तो बेसिक है, तो हल्का सा आइडिया इसके बारे में आप लोग रख सकते हैं कि हाँ ये कौन कंट्री है, तो जी सेवन कंट्री कर रही है। सिक्सटी जो बैरल पर जो यहाँ पर ये ऑयल है, जो पर बैरल ऑयल है, उसके यहाँ पर ये प्राइस फिक्स करने की इनके द्वारा बात की जा रही है। और इसके चलते टर्की भी बीच में यहाँ पर आ रहा है। क्यों? क्योंकि जो वहाँ से तेल निकल कर आएगा तो टर्की यहाँ पर उसको चेक कराएगी तुम्हारे पास में वो पास है कि नहीं है। ब्लैक सी जो है उसका रीजन यहाँ पर टर्की के कंट्रोल में रहता है, जिसकी वजह से यहाँ पर एक अलग माहौल बनता हुआ रहा है। टर्की अपने आप को तुर्की जिसको आप लोग बोलते हैं, वो अपने आप को एज ए लीडर दिखाने की कोशिश कर रहा है फुल टू तरीके से। तो यानी कि एक तरीके से माहौल जो है वो गर्मा रहा है। आने वाले टाइम में सिचुएशन जो है काफ़ी ज़्यादा कई रीज़न की वजह से आप लोगों को ख़राब होती है यहाँ पर नजर आए, तो ये मत बोलना ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों? क्योंकि माहौल जो है वो बना दिया गया है, ठीक है। तो हल्का सा आइडिया होना चाहिए। आर्टिकल्स इसके ऊपर कई सारे आएंगे तो उनके बारे में आप लोगों को पता रहेगा अगर चीज़ों को आप लोग स्टार्टिंग से अंडरस्टैंड करके चलोगे, ठीक है। तो बेसिक इन्फॉर्मेशन है, थोड़ा सा याद रखिएगा। अच्छा हाँ, डे तो यार आप लोग ही रह गए यहाँ पर। इंटरनेशनल माउंटेन्स डे जो कि इलेवेंथ ऑफ दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। ये बेसिकली माउंटेन जो हमारे पर्वत होते हैं उनके बारे में बात करता है। दुनिया में सबसे ऊंची चोटी जो होती है उसको एवरेस्ट यानी कि माउंट एवरेस्ट आप लोग बोलते हैं। वो कितनी ऊंची है ये आप लोगों को बताना है। रिसेंटली अभी उसको नापा गया है, पहले इंडिया ने जब नापा था तो उसकी उसकी ऊंचाई कुछ और थी। अभी नेपाल ने यहाँ पर किसके साथ में मिलकर नापा है, चाइना के साथ में मिलकर, तो उसकी थोड़ी सी डिस्टेंस जो है वो बोल रहे हैं कि वो डिस्टेंस जो है वो बढ़ गई है, ठीक है। तो आप लोगों को बताना है कि इन रियलिटी उसकी जो हाइट है वो कितनी हो गई है, ठीक है। तो यहाँ पर माउंटेन्स जो है वो काफ़ी बड़ा रोल प्ले करती है। आप लोगों को पता होना चाहिए कि हिमालयन माउंटेन है हमारी जो बेसिकली साइड में, ऊपर की साइड में आप लोगों को देखने को मिलेगा। अगर मैं आप लोगों से बात करूं, ये आप लोगों को हिमालयन माउंटेन वाला रीजन आप लोगों को नजर आता है। बहुत बड़ा रीज़न है जिसकी वजह से हमारी कंट्री में जो साउथ वेस्ट मानसून आता हुआ नजर आता है। अगर ये हिमालयन रीजन न हो तो आप लोगों को तिब्बत जैसा जो ठंडा इलाका अपने देश में देखने को मिले तो अलग ही नेचर आप लोगों को यहाँ पर नजर आता। पर हिमालयन की वजह से इतना शानदार उपजाऊ जमीन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलती है जिसकी कुछ हद नहीं है, तो जिसकी वजह से एक अलग ही प्रोडक्टिव एरिया हमारे देश में आप लोगों को देखने को मिलता है। तो ये आप लोग समझिए, तो अलग ही इंपॉर्टेंस रहती है। थीम रखी गई है वुमेन इंपावरमेंट की, तो वुमेन मूव माउंटेन्स, ठीक है। तो ये यहाँ पर वुमेन इंपावरमेंट को कनेक्ट करने की कोशिश की जा रही है। बच्चों को एजुकेट किया जाता है और क्या क्या रोल है माउंटेन जो प्ले करती है। फ्रेश वाटर प्रोवाइड कराती है, क्लीन एनर्जी प्रोवाइड कराती है, फूड प्रोवाइड कराती है और रिक्रिएशन का काम करती है माउंटेन्स। तो इनके बारे में इसीलिए आप लोगों को एनसीईआरटी में देखा होगा, आप लोगों को अलग अलग माउंटेन्स पढ़ाई जाती है और जिस एरिया में जैसा जियोग्राफी होती है वहाँ की कल्चर भी आप लोगों को ऐसी डेवलप होती नजर आएगी।
आज की डेट में अगर आप लोग साउथ में जाओगे और वहाँ पर जाकर अगर आप लोग स्वेटर वगैरह पहनोगे, जर्सी वगैरह, कंबल, इनकी सबकी जरूरत ही नहीं पड़ती है, ठीक है। दिसंबर के महीने में भी वहाँ पर इसकी कोई जरूरत नहीं है। पर लेकिन अगर आप लोग सेम काम हिमाचल प्रदेश में करोगे और उत्तराखंड में करोगे तो भाई साहब प्राण पखेरु उड़ जाएंगे, ऐसी सिचुएशन है यहाँ पर। तो माउंटेन जो है वहाँ की कल्चर, वहाँ का खान पान डिसाइड, माउंटेन मतलब जियोग्राफी डिसाइड करती है। तो इसीलिए हिस्ट्री जब आप लोग पढ़ते हैं ना, तो हिस्ट्री में आप लोगों को कहीं ना कहीं कनेक्टेड करके जियोग्राफी भी पढ़नी होती है, और हिस्ट्री के साथ में पॉलिटी कैसे कैसे डेवलप हुई है, तो सारे सब्जेक्ट इंटरलिंक है कहीं ना कहीं अगर आप लोग देखोगे। इसलिए कहते हैं कि पहले बेसिक एनसीईआरटी पढ़कर अपना बेस बना लेना चाहिए, और उसके बाद में फिर चीज़ें आगे समझनी चाहिए। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है अपने आप में, ठीक है, तो याद रखिएगा। <clears throat> नेक्स्ट यहाँ पर यूनिसेफ के बारे में बात की जा रही है। तो यूनिसेफ, इसको अगर आप लोग देखोगे दो नाम से जानते हैं आज की डेट में। वैसे इसका जो नाम अगर देखें, इसको आप लोग यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रन फंड के नाम से जानते हैं, जो कि इसका नया नाम है, पर इन रियलिटी इसका नाम रखा गया था United Nation International Children Emergency Fund, यानी कि बच्चों के लिए एक फंड इकट्ठे करने की बात की जाती थी। तो यहाँ पर पहले जो नाम रखा गया वो नाम का शॉर्ट फॉर्म था यूनिसेफ, पर लेकिन नया नाम जो चेंज किया गया उसको बोलते हैं यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रन फंड। पर लेकिन यूनिसेफ इतना पसंद आ गया इनको कि बोले कि यार इसको चेंज नहीं करते, इसको ऐसे ही रहने देते हैं, ठीक है। <laughs> तो ये कंडीशन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी। एक दिन बच्चा पूछ रहा था कि सर ये तो नॉर्मली लिखा हुआ रहता नहीं है, इसको ये फंड बोलते हैं। तो पहले नाम ये था, फिर चेंज ये किया गया, अब ये ही ऐसे रख लिया कि हाँ ठीक है कोई नहीं, एक्रोनिम यही रखते हैं, ठीक है, तो वो इनको पसंद आ गया। तो 11 दिसंबर को ये दिन है जो कि यहाँ पर बच्चों से रिलेटेड जो भी दिक्कत होती है, उनकी एजुकेशन, उनकी हेल्थ, उनकी सेफ्टी, उनकी खुशी के बारे में बात करता है। तो ये डे और फंड इसी से रिलेटेड यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। बच्चे जो होते हैं फ्यूचर रहते हैं, तो उसी को ध्यान में रखते हुए ये डे भी सेलिब्रेट किए जाते हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आप लोग याद रखते हैं। और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में भी यहाँ पर एजुकेशन और हेल्थ को काफ़ी इंपॉर्टेंस दी गई है, और बच्चों को तो खासकर एक्स्ट्रा इंपॉर्टेंस दी जाती है, तो उसके साथ में भी आप लोग इसको कनेक्ट कर सकते हैं। तो अपने ही आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट डे है। जो भी चीज़ समझ में नहीं आती है बता दिया करो, और जो भी कन्फ्यूजन है उसको पूछ लिया करो, ठीक है। फीडबैक का मतलब यही होता है कि आप लोग बताओ कि क्या चीज़ें अच्छी लग रही हैं और क्या चीज़ें बुरी लग रही हैं और कैसे उनको इंप्रूव कर कर आप लोग को आगे बढ़ना है। तो ये बात हमेशा ध्यान रखिएगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर ये रहती है कि अगर आप लोगों को डाउट रहता है तो उसको चीज़ों को पूछा करो, अपने अंदर ही रखने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है, ताकि आप लोग उसको अच्छे से एक तरीके से सुधार सको। कई बार ऐसे पेनफुल जो मैसेज देखने को मिलते हैं या फिर कमेंट देखने को मिलते हैं जो अंदर से कई बार इरिटेट करते हैं, मतलब इरिटेट मतलब दुखी करते हैं कि यार मतलब क्या हो गया, कैसे सिचुएशन है। यहाँ पर अभी इनके द्वारा शेयर किया गया कि फ्रेंड की सिस्टर की डेथ हो गई और उनकी डेथ जो है वो पैर फिसलने की वजह से आप लोगों को देखने को मिला। उन्हें गिर जाते हैं कई बार एक तरीके से, कई बार छत पर सीढ़ियों पर चढ़ रहे होते हैं, कई सारे तरीके होते हैं, कहीं बस में कोई चढ़ रहा है और भी कई सारी जगह इंसान जो होता है कई बार गाड़ी से गिर गया, कुछ और कंडीशन, तो सिचुएशन ऐसी बन जाती है जिसकी कोई हद नहीं है। अभी छः महीने एक तरीके से छः महीने की उनकी एक बच्ची भी है, तो कई बार ऐसी चीज़ें देख के ना मतलब दिमाग खराब हो जाता है यार बहुत ज़्यादा, ठीक है, कि ये क्या हो गया, किसी ने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था। पर लेकिन सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि आप लोगों को सिचुएशन समझनी पड़ेगी कि वो सिचुएशन आप लोगों के हाथ में है ही नहीं।
आप लोग अपना काम ओनली उन सिचुएशन में कर सकते हो जो आप लोगों के हाथ में है। घर में किसी की डेथ होगी, अब वो अपने हाथ में है ही नहीं है, आप लोग क्या कर सकते हो। अब डेथ होने के बाद में सिचुएशन को कैसे संभालना है उसके ऊपर आप लोगों को काम करना है, क्योंकि उसको आप लोगों को मैनेज करना आना चाहिए। वो सिचुएशन एक ऐसी होती है जिसमें सब टूट रहे होते हैं, और अगर थोड़ा सा भी आप लोग वहाँ पर अपने आप को मैनेज कर कर घर वालों के साथ में खड़े हो जाते हो तो वो अपने ही आप में एक काफ़ी अच्छी बात रहती है। और इतना आप लोगों को करना सीखना पड़ेगा, क्योंकि ये अभी ज़िंदगी स्टार्ट हो रही है, आगे जैसे जैसे ज़िंदगी आगे बढ़ेगी आप लोग देखना, ये बात फील करना। जैसे अभी बाबा दादी बहुत सारों की डेथ हो चुकी है, जैसे मेरे बाबा दादी नाना नानी आज के डेट में कोई नहीं है, ठीक है। आगे आने वाले टाइम में अभी आप लोगों को देखने को मिलेगा, जैसे कि बुजुर्ग जितने बड़े हो रहे हैं, जैसे आगे आने वाले टाइम में अपने मम्मी पापा को आप लोग देखिए वो बड़े होते हुए नजर आ रहे हैं। सबको जाना है यार एक दिन, वो भी जाएंगे हम भी जाएंगे, सबको जाना है। तो ये लाइफ जो है ना ये बड़ी ही अनप्रडिक्टेबल रहती है। इंसान जीता ऐसे है जैसे कभी जाएगा नहीं और चला ऐसे जाता है जैसे था ही नहीं। तो इसलिए हमेशा कोशिश करो कि हमेशा खुश रहने की कोशिश करो थोड़ा सा, क्योंकि ये ऐसी ही है साइकिल, ये आप लोगों के हाथ में ही नहीं, जो आया है वो जाएगा ही जाएगा। और ये सत्य है, ये ट्रूथ है एकदम, इसमें कोई कुछ कर ही नहीं सकता है। ऐसा कोई नहीं है जो यहाँ पर आकर सर्वमान शक्तिमान हो गया हो और जो यहाँ से कभी ना गया हो। तो जब ये सत्य है तो इसको एक्सेप्ट कर लेना ही जरूरी है। पर लेकिन बच्चे अक्सर इसको एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं। मैं खुद ही बता दूं, जब भी ऐसा सोचता हूँ ना, मतलब अभी भी आज के डेट में भी कि एक दिन मम्मी पापा जो है वो छोड़कर चले जाएंगे, अभी भी आंखों में आंसू आ जाते हैं एक मिनट के अंदर में यार। तो ये सिचुएशन ऐसी है कि हम लोग इमोशनली इतने कनेक्ट होते हैं जिसकी कुछ हद नहीं है, पर इन रियलिटी में उनके मम्मी पापा गए हैं, हमारे मम्मी पापा जाएंगे, आप लोग कल को किसी के मम्मी पापा बनोगे तो आप भी जाएंगे और आगे चल के फिर वो भी जाएंगे। तो ये साइकिल है। तो इस साइकिल में जो भी ये टाइम आप लोगों को मिलता है ना, इसीलिए कहता हूँ उसको खुशी से एंजॉय करो। कहता हूँ ना कि छोटी सी लाइफ एंजॉय करो यार, कहने के लिए छोटी सी है पर लेकिन इन रियलिटी छोटी भी नहीं है अगर ढंग से इसको आप लोग एंजॉय करोगे। प्रॉब्लम में रहोगे तो फिर तो फिर दिक्कत होनी होनी है। तो आप लोगों को सिचुएशन ये एक्सेप्ट करनी है कि हाँ ये हो गया है, अब इसको कैसे हैंडल करना है वो आप लोगों को सीखना पड़ेगा। तो ये है यार डीएस के बारे में, मतलब मैं क्या ही बोलूँ, बस अपने आप को संभालना सीखना पड़ेगा। और ये जरूरी भी है क्योंकि आगे चीज़ें हमेशा आप लोगों को लाइफ में देखने को मिलती रहेंगी किसी न किसी के रूप में। ओके, तो इन चीज़ों को देखो कैसे संभालना है और अपने काम को कैसे लेकर चलना है, हेल्थ को और परिवार को, ये आप लोगों की रेस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है। तो एक रेस्पॉन्सिबल पर्सन की तरीके से भी आप लोगों को रिएक्ट करना है यहाँ पे, ठीक है। दोस्तों आज की डेट में हेल्थ ना यार एक ऐसा टॉपिक है कि जिसके बारे में जितना ज़्यादा डिस्कस किया जाए उतना ही ज़्यादा कम है। पहले कोरोना आया, कोरोना ने सबको रुलाया, अब मंकी पॉक्स आ रहा है आप लोगों के मजे लेने के लिए। सबसे इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर यह है कि ये जो बीमारी सारी आ रही है ना, कहीं ना कहीं जाने अनजाने में हम लोग इनको अपने बीच में लेकर आ रहे हैं। पर लेकिन आज का टॉपिक ये नहीं है, आज का टॉपिक थोड़ा सा डिफरेंट है जो कि आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, जो कि डिटेल में डिस्कस करूंगा कि प्राइवेट मेंबर बिल क्या होता है। अभी रिसेंटली एक प्राइवेट मेंबर बिल जो है वो लाया गया, तो इसके चलते यहाँ पर ये इशू सामने निकल कर आया। तो कई सारी बातें आप लोगों को जानने को मिलेगी, राइट टू हेल्थ के बारे में कुछ बातें आप लोगों से करूंगा और इसी के साथ में एक काफी शानदार प्यारा सा मिक्सचर होगा जिसमें करंट और स्टेटिक का पार्ट आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा।
कोई टॉपिक जब मैं आप लोगों से डिस्कस करता हूं उसमें UPSC का क्वेश्चन भी जब आ जाए तो उसके ऊपर चार चांद लग जाते हैं, ये तो आप लोगों को पता ही है। और बाकी कुछ क्वेश्चन ऐसे भी हैं जो मैं आप लोगों को बताऊंगा, खासकर जो दूसरे एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं, तो उसके बारे में थोड़ी सी आप लोगों से बातें करूंगा। तो बहुत ही बेहतरीन तरीका टॉपिक रहने वाला है, अच्छे से इंजॉय करते हैं, डिस्कस करते हैं अच्छे से, तो ध्यान से सुनिएगा, उन्हें कहते हैं टकटकी लगाकर सुनिएगा ताकि क्वेश्चन पूछूं तो आप लोगों को मजा आए, वाह यार कितना शानदार टॉपिक था। ठीक है, आप लोग आंसर दोगे तभी तो कॉन्फिडेंस आएगा। अभी हुआ क्या, राज्यसभा के अंदर डिस्कस किया गया प्राइवेट मेंबर बिल और बात की जा रही है राइट टू हेल्थ के बारे में। राइट टू हेल्थ मतलब जिस तरीके से आप लोगों को पता है ना राइट टू एजुकेशन के बारे में, राइट टू एजुकेशन के बारे में बच्चों के लिए पता है आप लोगों को, कहां से कहां तक, छह से लेकर चौदह साल के बच्चों को राइट टू एजुकेशन दिया गया। हमारे संविधान में छियासीवां अमेंडमेंट किया गया, यानी कि छियासी कब किया गया, दो हज़ार दो में किया गया। इसके तहत क्या किया गया, इसके तहत पार्ट थर्ड में एक पर्टिकुलर आर्टिकल है जो कि है आर्टिकल 21 फंडामेंटल राइट में, उसके अंदर अमेंडमेंट करके आर्टिकल 21 ए लगा दिया और इसके तहत राइट मिल गया आप लोगों को, आप लोगों को मतलब छह से लेकर चौदह साल के बच्चों को कि उनको एजुकेशन मिले तो उसमें कोई भी ज़्यादा इंटरफेयर नहीं करे, वो अपनी एजुकेशन उनकी अगर उन तक नहीं पहुंचाया जाए तो डायरेक्ट कोर्ट जा सकते हैं, ऐसा अधिकार यहाँ पर मिल गया क्योंकि फंडामेंटल राइट बन गया। सोचो कल को कोई इंसान बीमार है और बीमार है और यहाँ पर उसको इलाज नहीं मिल रहा है, उसको इलाज देने से मना कर दिया, तो आप लोग कोर्ट में जा सकते हो डायरेक्ट यहाँ पर, और आप लोगों को अधिकार है कि जिस भी राज्य के अंदर आप लोग रहते हैं स्टेट गवर्नमेंट की रेस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पर लाई जाए कि वो यहाँ पर कम से कम at least minimum health service तो यहाँ पर लोगों को प्रोवाइड कराए ताकि वो अच्छे से अपनी लाइफ को एंजॉय कर सकें। और फिर से यहाँ पर मैं वही बात बोलूंगा कि अगर बात करते हैं आर्टिकल 21 के बारे में, ठीक है, तो वो एक तरीके से राइट टू प्राइवेसी के बारे में आप लोगों से बात करते हैं, ठीक है, राइट टू लाइफ के बारे में आप लोगों से बात करते हैं, तो वहीं से ही आप लोग यहां पर बोल सकते हैं जब हेल्थ के बारे में बात करते हैं तो वो भी आर्टिकल 21 से ही निकल कर आता है और यहीं से ही आप लोगों का नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल निकल कर आता है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। क्यों? क्योंकि वो इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करने की बात करते हैं, यानी कि जिस वातावरण में हम लोग रहते हैं उस वातावरण को प्रोटेक्ट करने के लिए, यानी कि उसको सहज रखने के लिए एक कानून के थ्रू एक कोर्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा। अगर कोई भी मैटर है तो उसमें जाकर आप लोग डिस्कस कर सकते हैं, तो वो भी आर्टिकल 21 के अंदर ही आता है। तो इतनी इंपॉर्टेंट चीज आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर आप लोग समझ सकते हैं हेल्थ से रिलेटेड यहाँ पर जब बिल लाया गया तो ये एक प्राइवेट मेंबर बिल था, तो इसके बारे में कई सारी बातें मैं आप लोग को बताऊंगा। पहले थोड़ा सा राइट टू हेल्थ के बारे में आप लोगों को बता देता हूं, जिस चीज से रिलेटेड यहां पर ये बिल था, फिर इसके बाद में आप लोगों को प्राइवेट मेंबर के बारे में हम लोग बात करेंगे, ठीक है। तो यानी कि आप लोग बोल सकते हैं एक ही टॉपिक के अंदर दो टॉपिक आप लोग यहां पर हो गए, ठीक है। तो इस तरीके से समझ सकते हैं हेल्थ एक अलग इशू है और प्राइवेट मेंबर जो है वो एक अलग इशू हो गया। अब राइट टू हेल्थ जो है यहाँ पर वो हर एक इंसान को अधिकार है कि यार उसकी एक अच्छी हेल्थ होनी चाहिए, आप लोगों को भी अधिकार है, मुझे भी अधिकार है, हम लोगों को, और खासकर जिसको हम लोग गवर्नमेंट को चुनकर भेजते हैं, जिसके हाथ में हम लोग पावर देते हैं, उसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि एक तरीके से हम लोग को एक ऐसा हेल्थ सिस्टम प्रोवाइड कराया जाए जिसमें हम लोग हष्ट पुष्ट रह सकें, अपनी लाइफ को एंजॉय कर सकें। तो हेल्थ प्रोटेक्शन हर लेवल पर यहाँ पर होनी चाहिए। तो इसके बारे में यहाँ पर बातें देखने को मिलती हैं। और मैं हवा में नहीं बोल रहा हूँ, इससे रिलेटेड आप लोगों को कई सारे प्रोविजन देखने को मिलेंगे हमारे संविधान के अंदर में।
यानी कि संविधान निर्माता जब हमारा संविधान बना रहे थे तो उनको भी लगा कि हाँ यार लोगों के ऊपर फोकस देना पड़ेगा। उन्होंने तो काम किया ही किया, इवन इंटरनेशनल लेवल पर भी आप लोग अगर प्रोविजन देखोगे उनके द्वारा भी इसके ऊपर काम किया गया है। Universal declaration of human right जो कि 1948 में आए थे, उसका आर्टिकल 25 भी यहाँ पर इस बारे में बात करता है कि एक अच्छा स्टैंडर्ड होना चाहिए लोगों की हेल्थ और वेलबींग के बारे में बात करता है। अभी मैंने आप लोगों को बोला आर्टिकल 21 जो है यहाँ पर ये राइट टू हेल्थ के बारे में बात करता है, लाइफ विद डिग्निटी के बारे में बात करता है, और इसी से आप लोगों की राइट टू प्राइवेसी भी निकल कर आती है। ये तो सारी बातें आप लोगों को पता है, कईयों बार मैं पढ़ा चुका हूं। अभी यहां पर directive principle of state policy के अंदर कई आर्टिकल हैं, आर्टिकल 38, आर्टिकल 39, आर्टिकल 42, आर्टिकल 43 और आर्टिकल 47। आर्टिकल 47 तो आप लोगों ने देखा होगा, ये मैंने कई बार डिस्कस किया है। अभी जो वीडियो मैंने रिसेंटली बनाई यहाँ पर जो हेल्थ वाली, खासकर जिसमें मैंने बात की अभी आप लोगों से डिस्कस की थी, जिसमें कॉन्डोम से शराब बनाई जा रही थी, वो वाली जो वीडियो डिस्कस की थी उसमें भी मैंने आप लोगों से आर्टिकल 47 के बारे में डिस्कस किया था। क्यों? क्योंकि ये एक स्टेट की रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप लोगों की हेल्थ जो है वो सही रहनी चाहिए। ये उनको एज ए संविधान निर्माताओं ने ड्यूटी दी है कि आप लोगों को लोगों की हेल्थ के बारे में ध्यान रखना है। समझ रहे हैं आप लोग यहाँ पर, यानी कि संविधान निर्माता जानते थे इस बात को कि कल को चलकर यहाँ पर गवर्नमेंट जो है वो अपने मजे में एंजॉय कर सकती है और हो सकता है कि लोगों की हेल्थ बर्बाद हो जाए। आप लोग बोलोगे यार संविधान निर्माताओं के दिमाग में ऐसी क्या बात आ गई कि उनको ये ऐसी ऐसी चीजें संविधान के अंदर लिखनी पड़ गई। उन्होंने अंग्रेजों को देखा था यार, अंग्रेजों ने हमारा खून चूसा है, ऐसी ऐसी बीमारियां हुई हैं अंग्रेजों के टाइम पर कि लाखों लाखों लोग जो हैं वो रातों रातों में निपट गए, ऐसी महामारियां हुई हैं उस टाइम पर। क्यों? क्योंकि अंग्रेजों को मनी नहीं, मतलब ही नहीं था ना हम लोगों की हेल्थ से, वो तो अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे थे, यहाँ से अपना खाना पीना निकाल रहे थे, रिसोर्स निकाल रहे थे और लाइफ को एंजॉय कर रहे थे। तो उस टाइम पर संविधान निर्माताओं को लगा कि यार अगर आने वाली गवर्नमेंट भी ऐसी होने लगी कल को चल के जैसे अंग्रेज हो रखे हैं, उनको मन ना रहा कि कुछ करना है जनता के लिए, तो क्या होगा, तो उनके ऊपर कुछ ना कुछ तो प्रेशर होना चाहिए ना। तो ये directive principle of state policy उनको इसीलिए उनके गले में घंटी गाली गई ताकि ये हिलती रहे बजती रहे और उनको याद दिलाती रहे कि तुमको ये काम करने हैं। तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। जब हालांकि आप लोगों को पता है कि पॉलिटिशियन जो है वो आज के डेट में ढीठ होते जा रहे हैं, फिर इसके चलते कई सारे केस निकल कर आते हैं। जैसे कि बात करें पश्चिम बंगाल, ये खेतियार मजदूर समिति केस आया 1996 में। तो इसमें भी कुछ ऐसी बातें बोली गई कि यार गवर्नमेंट का ओब्लिगेशन है कि लोगों को कम से कम मेडिकल फैसिलिटी तो प्रोवाइड कराए। आप लोग ये सोचो, मान लीजिए एक पर्टिकुलर गांव के अंदर मैं रहता हूं, उस गांव के अंदर कोई हॉस्पिटल नहीं है, और सोचने के लिए अगर आप लोग सोच नहीं पा रहे हैं तो सीधा सीधा एक मूवी बता देता हूं, मांझी मूवी देखो, ठीक है। आप लोगों ने देखा होगा उस मूवी में क्या दिखाया गया, उनके घर के आसपास में कोई हॉस्पिटल ही नहीं था, उनको एक पहाड़ी के आसपास से गुजर कर जाना पड़ता था, इसीलिए तो उसको पहाड़ तोड़ना पड़ गया बंदे को। अगर वहां पर कोई हॉस्पिटल की फैसिलिटी होती तो उसकी वाइफ बच जाती, उसके पेट में बच्चा था वो भी बच जाता। तो ये कम से कम इंसान के आसपास वाले एरिया में फैसिलिटी तो हो, कम से कम आसपास वाले एरिया में, ताकि वो अपना इलाज करा सके। स्कूल तो हो आसपास वाले एरिया में ताकि बच्चा पढ़ने जा सके। अगर वहां पर फैसिलिटी नहीं है तो कैसे काम चलेगा। एक तो ये काफी इंपॉर्टेंट है कि आप लोगों को एटलीस्ट अवेलेबल करवाना चाहिए चीजें, ताकि इंसान जो है उसको वहां पर यूज कर सके। ऐसा ही एक केस और आप लोगों को देखने को मिलेगा यहाँ पर, ये भी आप लोग बोल सकते हैं यहाँ पर, ये है यहाँ पर परमानंद, ये कटार परमानंद कटार वर्सेस यूनियन ऑफ INDIA का केस था 1989।
तो यहाँ पर ये दो ऐसे केस हैं, अगर राइट टू हेल्थ के बारे में कोई लिखने के लिए आप लोगों से पूछ ले, या तो ये तो ऐसे भी केस हैं कि मैं बोलूंगा आप लोगों से डायरेक्ट भी क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं, तो इनके बारे में आप लोग जरूर याद रखिएगा। तो ये लाइफ लाइफ प्रोटेक्शन के बारे में बात करते हैं कि अगर कोई भी हॉस्पिटल है या फिर कोई प्राइवेट कोई भी ऐसा प्रोफेशन अगर कोई कर रहा है तो अपनी सर्विस एक्सपर्टीज उसको प्रोवाइड करानी है ताकि लाइफ को प्रोटेक्ट किया जा सके। तो ये एक ऐसा बिल लाने की कोशिश की जा रही है क्योंकि हमारे देश में कोई भी ऐसा बिल नहीं है। और इंटरेस्टिंग चीज यहाँ पर ये है, अगर आप लोग सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में जाएंगे, जो कि टोटल मिलाकर सत्रह ऐसे गोल हैं जो कि दुनिया को सुधारने की बात करते हैं, इसके अंदर 169 टारगेट हैं। और मैंने आप लोगों को जब 169 टारगेट में थे, जब टारगेट नंबर थ्री मैंने आप लोगों से डिस्कस किया था तो उसमें बताया था कि यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज के बारे में भी बात की जाती है इस पर्टिकुलर गोल के अंदर में। तो ये जो गोल है इसको एक्सपेंड करने की बात की जा रही है ताकि सिचुएशन को हैंडल किया जा सके और सुधारा जा सके। अगर ऐसा रहा तो लोग जो है अपनी लाइफ को प्रोटेक्ट कर पाएंगे और सही तरीके से चीज़ों को आगे लेकर चल पाएंगे। इससे फायदा क्या होगा, एक तो right based health care service मिलेगी। इसका फायदा क्या आप लोग सोचने की कोशिश करिए। एक इंसान कह रहा है कि मुझे ये हेल्थ सर्विस दो, सामने वाला बोलेगा किस किस बेस पर तुमको हेल्थ सर्विस दें, ठीक है, नहीं देते तुमको हेल्थ सर्विस, जाओ यहाँ पर। ये एक तरीके से आप लोगों को अधिकार नहीं है, आप लोग उससे मांग रहे हो। पर लेकिन सोचो, आप लोग बोलो कि मेरा अधिकार है भाई साहब, तुझे हेल्थ सर्विस देनी ही देनी पड़ेगी वरना कोर्ट में जा रहा हूं। वो एक मिनट में अपनी पैंट गीली कर देगा। क्यों? क्योंकि आप लोगों के फंडामेंटल राइट बन गया है, आप लोगों को अधिकार मिल गया है, तो आप लोगों को कोई डिनाई नहीं कर सकता है। तो ये होता है अधिकार देने वाली बात। जब तक अधिकार नहीं है तब तक तो कोई कुछ भी बोल देगा, ठीक है। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे खाना खाने जाते हैं ना, पैसे देकर पैसे दे रखे हैं तो भाई साहब खाना खा के जाएंगे अब यहाँ से, ठीक है, फ्री में नहीं खा रहे हैं। फ्री में तो एक बार को बोल देगा इंसान की नहीं खिला रहा, चल भाग यहाँ से, पर लेकिन जब पैसे दे दिए हैं तो फिर कौन बोल देगा भाई। तो इसलिए कहते हैं कि हेल्थ और एजुकेशन जो है वो एक अफोर्डेबल प्राइस पर यहाँ पर मिलनी चाहिए। तो राइट बेस्ड हेल्थ सर्विस, इसी के साथ में एक्सेस होनी चाहिए। चलिए अवेलेबल तो है वहां पर उस एरिया में कि हाँ यहाँ पर हॉस्पिटल है, पता चला उसमें एक करोड़ रुपए मांग रहे हैं फीस, चला जाएगा कोई इंसान गरीब, अरे वो अपनी किडनी बेच देगा, अपनी सारी जमीन जायदाद बेच देगा, तब भी नहीं इलाज करवाएगा। तो आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर जो है वो रिड्यूस होना चाहिए। ये काफी इंटरेस्टिंग टर्म है, आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर, यानी कि अपनी जेब से खर्चा कर कर खुद अपना इलाज करवाना वो कम होना चाहिए, तभी जाकर सिचुएशन जो है वो सुधरेगी। तो इसके चलते यहाँ पर कई सारी दिक्कतें देखने को मिलती है जिसके ऊपर काम करना चाहिए। जैसे lack of primary health care service आसपास वाले एरिया में देखने को मिलती है। गांव में मुझे अब भी याद है, अगर आप लोग अपने भी गांव में देखोगे प्रॉपर वहां पर गोलियां तक नहीं मिलती हैं, ठीक है। कई बार पुरानी पुरानी गोलियां पड़ी रहती हैं, डॉक्टर कभी टाइम पर नहीं आता है वहां पर। क्यों? क्योंकि फंडिंग ही नहीं आ रही है, उनके पास भी दिक्कत नहीं, उनके पास उनकी भी गलती नहीं बेचारों की, वो बोलते हैं कि भाई साहब ऊपर से नहीं आता, हम लोग क्या कर लें, ठीक है। तो इसके चलते काफी दिक्कतें देखने को मिलती है पब्लिक जो हेल्थ सिस्टम के अंदर में, तो लोगों को मजबूरन प्राइवेट के अंदर जाना पड़ता है। इसके चलते वो एक और काफी खतरनाक दिक्कत है, यहाँ पर डॉक्टर का पॉपुलेशन से रेशो WHO का मानना यह है कि one is to one is to thousand होना चाहिए, यानी कि हर एक हजार लोगों के ऊपर एक डॉक्टर होना चाहिए। पर लेकिन आप लोगों को INDIA के अंदर देखने को मिलेगा मोटे मोटे तौर पर हर 1500 लोगों पर एक डॉक्टर है, यानी कि एक तरीके से बोला जाए तो डॉक्टर के ऊपर भी बर्डन है। और 15 फाइनेंस कमीशन के द्वारा बोला गया था कि आज की डेट में हेल्थ जो है वो एक इतना बड़ा टॉपिक बन चुका है और कोविड नाइन्टीन ने तो सबके चक्षु खोल दिए, कोविड नाइन्टीन ने तो सबको सुधार दिया है कि हेल्थ के ऊपर फोकस देकर नहीं चलोगे तो कोई महामारी आएगी और आप लोगों को घुटने पर गिरा कर जाएगी। तो इसलिए बोलता हूं कि यहाँ पर इसलिए बोला फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन ने कि भाई साहब एक सलाह दे रहा हूं, दे तो फ्री में रहा हूं क्योंकि आप लोग मानते नहीं हो, पर मान लोगे तो आप लोग सुधर जाओगे। तो फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन गवर्नमेंट के पास में गया, गवर्नमेंट ने बोला कान में बताना, सबको मत बताना। क्यों? क्योंकि सबको बताओगे तो फिर वो कहेंगे कि फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन ने बताया था और तुमने इंप्लीमेंट नहीं किया। फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन कहने लगा भाई साहब जोर जोर के चिल्ला चिल्ला के बताऊंगा, क्योंकि कान में बता दे तो तुम्हारे कान पे जू नहीं चलेगी, तुम इसको इंप्लीमेंट ही नहीं करोगे। तो उसने साफ साफ चिल्ला चिल्ला के बोला कि भाई साहब स्टेट लिस्ट में से निकाल के हेल्थ के सब्जेक्ट को कॉन्करेंट लिस्ट में डाल दो ताकि रेस्पॉन्सिबिलिटी बन जाए सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट दोनों की कि हेल्थ के ऊपर दोनों को फोकस देना है। कोविड नाइन्टीन के टाइम पे याद है आप लोगों को, सेंट्रल गवर्नमेंट ने पल्ला झाड़ लिया था साफ साफ ये बोलकर कि तुम्हारी बीमारी है स्टेट के अंदर, मतलब एक तरीके से स्टेट की लिस्ट में आता है, संविधान में लिस्ट है ना, सातवें शेड्यूल के अंदर तीन, जो कि यूनियन और स्टेट और कॉन्करेंट। तो सीधा सीधा सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोला था कि बीमारी स्टेट के अंदर में तुम अपने आप थामो, हमसे मत बोलियो, ठीक है। पर लेकिन जब देखने लगे तो इतनी खतरनाक चीज होगी, तब जाकर यहाँ पर चीजें हुई हैं। याद होगा स्टार्टिंग में दवाइयों के लिए लड़ना पड़ रहा था कि दवाई स्टेट को दे देंगे, स्टेट खरीदे और फिर अपनी जनता को दे जाकर, वो वाली चीजें। तो फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन को समझ में आ गया कि अभी तो एक इंसिडेंट ऐसा हुआ है, फ्यूचर में ऐसा हो सकता है, अभी ये मोंकी पॉक्स आ रहा है, ये भी कुछ ऐसी पॉक्स ही निकाल दें यहाँ पर, ऐसी कोई कंडीशन बन जाए, तो इसलिए फोकस देने की जरूरत काफी ज्यादा है, ठीक है। और बात करें यहाँ पर शॉर्टेज कहाँ कहाँ पर है चीज़ों की, तो हर एक लेवल पर आप लोगों को देखने को मिलेगी। पर एक तरीके से पीपल पर डॉक्टर की बात यहाँ पर की जा रही है। शॉर्टेज तमिलनाडु के अंदर, दिल्ली के अंदर, कर्नाटका, केरला, गोवा, हर जगह देखने को मिलेगी भाई साहब। झारखंड, हरियाणा, यानी कि ये तो बेस्ट स्टेट है जहां पर शॉर्टेज यहाँ पर भी है, ठीक है, जो कि तमिलनाडु सबसे बेस्ट है, दिल्ली, कर्नाटका, केरला, गोवा, पर लेकिन शॉर्टेज यहाँ पर भी है डॉक्टरों की। पर लेकिन अगर जाओगे ऐसे राज्य जहां पर कहानी खराब है तो झारखंड, हरियाणा, छत्तीसगढ़, एक तरीके से उत्तर प्रदेश, बिहार और हिमाचल प्रदेश, यहाँ पर तो बे इंतहा है, यानी कि ये तो ऊपर से टॉपर है और ये नीचे से टॉपर है। अब इससे आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं कि हेल्थ की सर्विस कैसी है। तो ये है पूरा एक टॉपिक जिसमें बात की जा रही है हेल्थ के बारे में, तो कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। इसका कॉन्स्टिट्यूशनल एंगल भी बता दिया, सिग्निफिकेंस क्या है, चैलेंज क्या है, वो भी आप लोगों को मैंने बता दिया। फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन क्या कह रहा है, डॉक्टर से पॉपुलेशन रेशो क्या होना चाहिए, कौन कौन से राज्य सही में है और कौन कौन से बेकार है, वो भी आप लोगों को बता दिया। तो ये पूरा एक टॉपिक आप लोगों का यहाँ पर कवर हो गया, ठीक है। अब इसी के अंदर नेक्स्ट टॉपिक की ओर चलता हूँ, वो एक सेपरेट टॉपिक है पूरा, इसी तरीके से मैं उसको डिस्कस भी करने वाला हूँ, तो अच्छे से सुनिएगा, कोई भी माइंड में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अभी मैंने जो आप लोगों से डिस्कस किया वो किया टॉपिक राइट टू हेल्थ के बारे में, ये भी ला रहा था राज्यसभा के अंदर में। अभी जो टॉपिक डिस्कस करने जा रहा हूं वो है प्राइवेट मेंबर बिल के बारे में। तो इसकी हिस्ट्री निकालेंगे, सारी बातें इसके बारे में समझेंगे डिटेल में, एक एक पॉइंट आप लोगों से डिस्कस करूंगा। और एक बार चीजों को पढ़ लो, उस तरीके से पढ़ लो कि जिंदगी भर अब आप लोगों को फिर उसको पढ़ने की जरूरत ना पड़े, इस तरीके से टॉपिक को तैयार करके चलना है, ठीक है।
वैसे ये टॉपिक ऐसा है जो पॉलिटी के अंदर मैंने काफ़ी शिद्दत से आप लोगों को पढ़ाया था, आप लोग पॉलिटी में जाकर भी इसको सर्च कर सकते हैं और यहाँ पर तो मैं आप लोगों को बताऊंगा ही बताऊंगा, ठीक है। बात करते हैं पब्लिक और प्राइवेट मेंबर बिल के बारे में। पब्लिक बिल के बारे में कईयों को ये कंफ्यूजन रहता है कि इसको तो गवर्नमेंट प्रस्तुत करती है पब्लिक बिल को, और प्राइवेट जो बिल रहता है इसको अपोजिशन वाले प्रस्तुत करते हैं। सबसे पहले तो यही जो आप लोगों का कंफ्यूजन है ना, इसको पहले डस्टबिन में डाल कर आओ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। प्राइवेट मेंबर बिल जो है वो बिल कहलाता है जिसको मिनिस्टर, यानी कि अगर मान लीजिए आज की डेट में मिनिस्टर कौन है, बेसिकली होम मिनिस्टर, वो है हमारे जो है बेसिकली अमित शाह जी। उनकी मिनिस्ट्री का कोई बिल अगर उनके अलावा छोड़कर कोई और प्रस्तुत करे तो वो प्राइवेट मेंबर की कैटेगरी में आएगा, इवन चाहे गवर्नमेंट का भी कोई यहां पर नुमाइंदा आकर को उसको प्रस्तुत क्यों ना करे। यानी कि ये बोला जाता है कि अदर देन द मिनिस्टर अगर कोई भी बिल को प्रस्तुत करता है तो वो प्राइवेट बिल माना जाएगा, चाहे वही गवर्नमेंट का ही नुमाइंदा क्यों ना हो। पर लेकिन नॉर्मली आप लोग आप लोग ऐसा बोल सकते हैं, जब गवर्नमेंट की साइड से कोई बिल आता है तो नॉर्मल सी बात है उसको मिनिस्ट्री प्रस्तुत करेगा, किसी और को क्यों प्रस्तुत करने देंगे वो। तो ये एक नॉर्मल बात होगी। तो नॉर्मली एक ऐसी पैटर्न देखने को मिलता है कि अपोजिशन वाले अक्सर जो होते हैं वो प्राइवेट मेंबर बिल लेकर आते हैं, ठीक है। ये तो इतना तो समझ में आ गया कि वो ऐसा नहीं कि मिनिस्टर ही यहाँ पर एक तरीके से प्रस्तुत, एक तरीके से मिनिस्टर प्रस्तुत ना करे, अपोजिशन वाले, ऐसा बिल्कुल नहीं है, कोई भी प्रस्तुत करता है, कर सकता है अदर देन मिनिस्टर। एक तो पॉइंट ये हो गया। दूसरा, आखिर ये बिल लाया क्यों जाता है, आखिर यार इससे फायदे क्या हैं? फायदे इससे कई सारे हैं। गवर्नमेंट कई बार कई सारे मैटर्स के ऊपर फोकस नहीं करती है, यानी कि उनको ये लगता है कि ये फालतू की बातें चल रही हैं, इसके ऊपर फोकस देने की कोई जरूरत नहीं है। तो इसीलिए यहाँ पर बोला गया, जैसे हेल्थ का इशू मैंने डिस्कस किया आप लोगों से, हेल्थ में यहाँ पर गवर्नमेंट जो है वो फोकस ही नहीं कर रही है, तो इनको लग रहा है राइट टू हेल्थ होना चाहिए, तो ये प्राइवेट मेंबर बिल यहाँ पर लेकर आ गए ताकि गवर्नमेंट का उसके ऊपर फोकस दिया जा सके और उनको लगाया जा सके कि ये इसके ऊपर फोकस दो भाई साहब, ये जरूरी है, ठीक है। इसी के साथ में एक और इंपॉर्टेंट बात, कई बार गवर्नमेंट कोई बिल लेकर आती है उसके ऊपर प्रॉपर डिस्कशन नहीं होता है, तो एक हेल्दी डिस्कशन भी उस टॉपिक के ऊपर हो जाएगा, और जब डिस्कशन होगा तो उसके क्या क्या पॉजिटिव पॉइंट्स हैं, क्या क्या उसके नेगेटिव पॉइंट्स हैं, वो भी सबके सामने आ जाएंगे। और वो सबके सामने अगर एक बार को आगे, फिर आगे चलकर अगर कोई बिल आएगा तो वो पॉइंट्स जो है उसमें डिस्कस किया जा सकते हैं। अच्छा यार प्राइवेट मेंबर तो इतना अच्छा आया था बिल लेके, तुमने तो यार इसका कचरा निकाल दिया, तो गवर्नमेंट के ऊपर एक प्रेशर बन जाता है कि आप लोग भी अच्छा बिल लेकर आओ, ठीक है। कुछ दाग अच्छे होते हैं, तो प्राइवेट मेंबर बिल जो है एक दाग होता है गवर्नमेंट के ऊपर, जो कि उनको साफ करना होता है एक अच्छा बिल लाकर, ऐसा आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं। एक और इंटरेस्टिंग बात, आजकल सबसे जो बुरी चीज देखने को मिल रही है वो है एक प्रॉपर पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी नहीं देखने को मिलना। आप लोगों को देखने को मिलेगा, एक तो गवर्नमेंट अगर कोई अच्छा काम कर दे तो अपोजिशन वाले उसको अप्रिशिएट नहीं करेंगे, उसमें एक तरीके से लूप होल ढूंढ कर लेकर आएंगे। आप लोग बोलोगे सर गवर्नमेंट ये अपोजिशन का काम है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर कोई गवर्नमेंट अच्छा काम करे तो अपोजिशन को उसको अप्रिशिएट भी करना चाहिए। जैसे कि अगर बात करें, अगर कोई अच्छा काम कर दिया, ठीक है, तो उसके ऊपर अगर अपोजिशन अप्रिशिएट कर रही है तो कल को चलकर अगर सामने वाले लोग अपोजिशन में बैठेंगे तो वो भी अप्रिशिएट करेंगे, पर लेकिन हमारे देश में ऐसी पैटर्न है नहीं। हमारे देश में तो बाल की खाल उतारनी है, चाहे सामने वाला अच्छा करे चाहे बुरा करे। और इसी के साथ में अपोजिशन का नाम ही हमारी कंट्री में ऐसा हो गया कि नाम अपोजिशन है तो इसलिए अपोज कर रहे हैं हम लोग, ऐसा मान लिया है, जबकि ऐसा होता नहीं है। एक हेल्दी डेमोक्रेसी बनाने का काम होता है अपोजिशन का, तो वो यहाँ पर हमारी कंट्री में प्रमोट होता हुआ नजर आएगा अगर इस चीज़ को इस तरीके से लेकर चला जाएगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सर ये तो बात सही है, चलो समझ में आ रही है, ये बताओ आज तक क्या कोई प्राइवेट मेंबर बिल लाया गया है? अगर लाया गया है तो क्या यहाँ पर किसके बारे में कुछ बातें हमको बताओ। वही मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा, आप लोग इसको सुनकर इंजॉय करोगे थोड़ा सा, ठीक है। सबसे पहले बात करें, अगर कोई प्राइवेट मेंबर बिल के बारे में बात करें तो यहाँ पर पहला द मुस्लिम, ये है बेसिकली वक्फ बिल 1952 में लाया गया था, ठीक है, लोकसभा के अंदर में ये 1952 में लाया गया और इसको एसेंट भी मिल गया। <laughs> ये बात आप लोगों को थोड़ी सरप्राइज लगेगी, ठीक है। तो सैयद मोहम्मद अहमद जो कासमी है, इनके द्वारा ये बिल लाया गया था, जो कि यहाँ पर पास भी हो गया। अगर आप लोग मोटे मोटे तौर पर देखोगे तो जितने भी प्राइवेट मेंबर बिल आए हैं यहाँ पर, उनको यहाँ पर पास कर दिया गया है। कब? जब यहाँ पर हमारे देश में वो लोग गवर्नमेंट चला रहे थे जो नए नए देश को आज़ाद करके लेकर आए थे, या फिर मैं बोल सकता हूँ कि पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की जब तक गवर्नमेंट चल रही थी लगभग तब तक यहाँ पर चीज़ें जो हैं वो आप लोगों को क्लियर होती नजर आ रही थी। उसके बाद में क्या हुआ, उसके बाद में देश के अंदर में बहुत बड़ी दरारें पड़ना स्टार्ट हो गई। मतलब पहले तो ऐसा होता था कि जो पार्टी सेंटर के अंदर में है वही पार्टी जो है वो स्टेट के अंदर में है, तो सारी चीज़ें ठीक ठीक चल रही थी। और आप लोगों ने एक बात सुनी होगी, अगर कोई इंसान ना किसी चीज़ की कीमत चुकाता है वो तो वो इंसान ना जो कीमत चुका कर आ रहा होता है उसको उसकी वैल्यू पता होता है, ठीक है। यानी कि अगर मैं आप लोगों को बोलूँ, आप लोगों को आज के डेट में अपने माँ बाप की जो मेहनत है उसकी कीमत समझनी है, तो आप लोग फिलहाल हो सकता है कि उसको इग्नोर कर दे, पर लेकिन जिस दिन आप लोग उनकी पोजीशन पर आ जाएंगे उस दिन आप लोगों के मन में उनकी रेस्पेक्ट बढ़ जाएगी कि हाँ यार क्या क्या किया है उन्होंने हमारे लिए। तो वही बात है यहाँ पर। तो क्या करना है आप लोगों को, आप लोगों को एक तरीके से कीमत समझनी है। तो कीमत यहाँ पर उनको आज़ादी के लिए लड़कर उनको आज़ादी मिली थी, तब जाकर यहाँ पर वो देश के अंदर अपनी अपनी पोस्ट पर आकर बैठे थे। तो उनको कीमत पता थी अपनी आज़ादी की, कीमत पता थी उनको उस पार्लियामेंट की जिसके अंदर हर एक मेंबर की एक अहमियत थी। तो वहाँ पर एक हेल्दी डेमोक्रेसी हुआ करती थी, इसलिए प्राइवेट मेंबर बिल भी जो थे वो अक्सर यहाँ पर आप लोगों को पास होते हुए नजर आते थे, ठीक है। इस तरीके से आप लोग यहाँ पर बोल सकते हो। तो यानी कि हर एक इंसान जो है वो अपनी बातें रखता था, पर आज की डेट में ये पॉसिबल नहीं होगा और उसके बाद में आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। ऐसा नहीं है इसके बाद में प्राइवेट मेंबर बिल नहीं आए, पर लेकिन पास नहीं हो पाए। एक और इंटरेस्टिंग बात जो कि आप लोगों से एग्जाम में क्वेश्चन के फॉर्म में भी पूछी जा सकती है, आज तक ओनली 14 प्राइवेट मेंबर बिल जो है वो पार्लियामेंट के द्वारा पास किए गए, जिनकी लिस्ट मैंने आप लोगों को सामने रख दी है यहाँ पर। इनको आप लोग थोड़ा सा एक बार नजरों में को निकाल लेना, क्योंकि कई बार हो सकता है क्वेश्चन इनसे पूछ ले जाते हैं, क्योंकि ये सारे वो इशू थे जो कि अच्छे इशू थे जिसमें सोसाइटी में बात करनी चाहिए जिनके बारे में, वो वाले इशू आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो ये यहाँ पर पास हो गए, पर लेकिन ऐसा नहीं है कि तब से अब तक यहाँ पर कोई ऐसे कोई बिल लाए नहीं गए। थर्टीन लोकसभा में 343 लाए गए थे, 17 ओनली डिस्कस किए गए, पास तो होने का कोई सवाल ही नहीं है।
2004 से लेकर 9 तक का अगर बात करें, अटल बिहारी वाजपेयी जी के टाइम पर यहाँ पर 328 लाए गए, 14 डिस्कस किए गए, पास नहीं। फिफ्टींथ लोकसभा के अंदर भी यहाँ पर 372 देखने को मिलेंगे, 11 ओनली डिस्कस किए गए। तो यानी कि पास जो थे वो वहीं पर ही हो चुके, यहाँ पर आकर कोई भी प्राइवेट मेंबर बिल जो है वो पास नहीं हुआ है। तो ये डेटा आप लोगों के सामने है। कुछ और बातें अगर इसके बारे में आप लोग जानना चाहते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट बात तो यहाँ पर मैंने बता दी कि गवर्नमेंट बिल और प्राइवेट मेंबर बिल में क्या है। तो ये तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा introduce behalf of the government, पर इंट्रोड्यूस नॉन मिनिस्टर यानी कि मिनिस्टर यहाँ पर नहीं होगा जो इंट्रोड्यूस करेगा। Can be introduce either house, जी हाँ बिल्कुल सही है, दोनों में से किसी भी हाउस में इंट्रोड्यूस किया सकता है दोनों को। और must be passed by both the house to become a law, यानी कि कानून बनाने के लिए दोनों हाउस में से पास होना यहाँ पर जरूरी है। तो ये भी एक तरीका आप लोग इसके ऊपर एक ऐसी बात बोल सकते हैं कि इसके बिना काम नहीं चलेगा, कि ये तो करना ही करना पड़ेगा। अब कुछ इंटरेस्टिंग बातें मैं आप लोगों के सामने यहाँ पर बताने जा रहा हूँ। डिफरेंस अगर कोई आप लोगों से पूछ बैठे तो ये डिफरेंस मैं आप लोगों को बताऊंगा ताकि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओ। तो बोला जा रहा है कि अभी आप लोगों ने देखा यहाँ पर मिनिस्टर रहेगा पब्लिक वाले में और यहाँ पर नॉन मिनिस्टर आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। इसके बारे में बात करें तो रूलिंग पार्टी का रहता है और ये अक्सर अपोजिशन पार्टी का है, ठीक है। ऐसा नहीं कि यहाँ पर एक तरीके से, और ये ऐसा नहीं कि ये गवर्नमेंट वाले नहीं इंट्रोड्यूस कर सकता, कोई कर सकता है पर लेकिन उसमें कोई अलाउ ही क्यों करेगा उसको, ठीक है, अपनी बेइज्जती कौन करवाएगा, ठीक है। ग्रेटर चांस होता है अप्रूव होने का क्योंकि गवर्नमेंट कर रही है और गवर्नमेंट मेजोरिटी में होती है, बहुत ही कम चांस है, इसीलिए चौदह जो पास हुए गए वो तभी पास हो गए जब भाईचारा हुआ करता था, अब कोई किसी ने पास यहाँ पर नहीं किया गया, ठीक है। तो ये देखने को मिलेगा। इसका रिजेक्शन अगर आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है, तो इसका मतलब ये कि गवर्नमेंट को रेजिग्नेशन देना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि भाई साहब तुम अपना बिल भी पास नहीं करा पा रहे हो, इसका मतलब तुम्हारी मेजोरिटी नहीं है, तो इसका मतलब है कि गवर्नमेंट को अपना तकिया कलाम जो है समेट लेना चाहिए। अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर दिक्कतें होने वाली हैं कि अगर इसका मतलब है गवर्नमेंट कॉन्फिडेंस में ही नहीं है तो नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया जा सकता है यहाँ पर, ठीक है। इसका रिजेक्शन हो गया तो कोई बात नहीं, यहाँ पर और अच्छा डिस्कशन हो गया पार्लियामेंट के अंदर में, गवर्नमेंट को रेजिग्नेशन देने की कोई जरूरत ही नहीं है, ठीक है। तो वो वाली आप लोगों को देखने को मिलेगी। इसी के चलते अगर बात करें यहाँ पर, ये इंट्रोड्यूस किया जाता है हाउस रिक्वायर एक सेवन डेज नोटिस, जब एक तरीके से अगर इसको इंट्रोड्यूस करना है आप लोगों को, ठीक है, तो यहाँ पर सात दिन का नोटिस देना पड़ता है कि भाई साहब हम इसको लेकर आ रहे हैं, क्योंकि लोगों को उसके लिए तैयार होना पड़ता है। बिल अगर कोई आ रहा है ना पार्लियामेंट के अंदर में तो पूरे देश के अंदर में वो इंप्लीमेंट किया जाएगा और बहुत सारे चेंजेस आप लोगों को देखने को मिलेंगे, तो इसलिए यहाँ पर ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंस रखता है, ठीक है। ये ड्राफ्ट किया जाता है डिपार्टमेंट के द्वारा, अलग अलग लेवल पर इसको कंसल्ट किया जाता है। ये जो है इसके लिए एक महीने का नोटिस देना पड़ेगा पहले कि हाँ ऐसा कुछ हम लोग करने जा रहे हैं, ठीक है। और इसके लिए कोई भी अगर जो ड्राफ्ट करेगा वो रेस्पॉन्सिबल जो मेंबर होगा वो यहाँ पर इसको तैयार करेगा, जबकि यहाँ पर तो गवर्नमेंट के सारे डिपार्टमेंट हो गए वो यहाँ पर इसको तैयार करते हुए नजर आएंगे। एक और छोटी सी बात बता दूं जो आप लोग स्टार लगाकर लिख सकते हैं, प्राइवेट मेंबर बिल जो है वो फ्राइडे में ही इंट्रोड्यूस किया जाता है, ठीक है। इसके लिए कोई दिन नहीं है, सात एक सात दिन पहले का नोटिस देकर कभी भी इंट्रोड्यूस कर सकते हो। एक महीने का नोटिस देकर ओनली फ्राइडे को ही इंट्रोड्यूस करेंगे, इसके लिए ज़्यादा पावर नहीं है क्योंकि ये काम एक्चुअल में गवर्नमेंट का है, ठीक है। कोई और कर रहा है तो उसके लिए बस एक दिन अलॉट किया गया कि भाई साहब इस दिन आना और तुम्हारे अंदर जितनी तनातनी चल रही है, अपने दिमाग में जो भी आपके गुब्बारे फूट रहे हैं उनको आकर अपने बुलबुलों को शांत कर लेना और यहाँ पर अपना जो भी है उसको रखकर डिस्कस करके चले जाना। ये ऐसी चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेगी।
तो ये है पूरा टॉपिक एक पूरा प्राइवेट मेंबर बिल के बारे में। तो ये टॉपिक नंबर टू आप लोगों का पूरा कवर हो गया इस पर्टिकुलर चीज से रिलेटेड। कोई कंफ्यूजन माइंड में नहीं होना चाहिए। मैं गारंटी देता हूं इस क्वेश्चन को जो UPSC में 2007 में पूछा गया, चाहे आप लोग UPSC की तैयारी कर रहे हो चाहे ना कर रहे हो, अब आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर दे दोगे। प्रैक्टिस करके देखो, वीडियो को पॉज कर कर क्वेश्चन का आंसर आप लोग दे पा रहे हो या नहीं दे पा रहे हो। इससे आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि हम लोग टॉपिक को कितने बेहतरीन तरीके से तैयार कर रहे हैं। बोला क्या गया कि प्राइवेट मेंबर बिल जो है वो प्रेजेंट किया जाता है by a member of parliament who is not elected, यानी कि जो इलेक्टेड नहीं है, but only nominated by the president. ऐसा कुछ है क्या? अभी मैंने क्या बताया, अदर देन मिनिस्टर कोई भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट उसको प्रेजेंट कर सकता है। स्टेटमेंट वन जो है गलत हो गई, ठीक है। स्टेटमेंट टू तो और भी आसान है। प्राइवेट मेंबर बिल जो है पास किया है पार्लियामेंट, बताया कि रिसेंटली प्राइवेट मेंबर बिल, अभी रिसेंटली कई सारे प्राइवेट मेंबर बिल जो है पास किए गए हैं पार्लियामेंट के द्वारा, first time in the history, मतलब अभी रिसेंटली पास किए गए हैं। भाई साहब चौदह बिल पास किए गए थे, वो भी पुराने टाइम में, होने बाबा आदम के ज़माने में, तब से अब तक कोई पास नहीं हुआ है। तो आप लोग इससे अंदाजा लगा सकते हैं। तो आंसर क्या हो गया? आंसर हो गया डी। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो फिर आप लोग आंसर दोगे कि नहीं, तो टॉपिक को ऐसे पढ़ो, ठीक है। बाकी ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, ये UPSC में पूछे गए हैं आप लोगों से, देखता हूं इसका कौन कौन से आंसर देता है। बोला गया है कि what was the exact constitutional status twenty six of January 1950। हमारे देश में अगर बात करें संविधान में जब तक आप लोगों के लिए नए शब्द ऐड नहीं किए गए थे तो क्या स्टेटस था, तो इसका आंसर देना है। A democratic republic, a sovereign democratic republic, a sovereign secular democratic republic, a sovereign socialist secular democratic republic. तो ये किसके बारे में बात कर रहे हैं? आप लोगों के प्रियम्बल के बारे में बात कर रहे हैं। तो प्रियम्बल में क्या क्या चीजें दे रखी हैं आप लोग देखते हैं, sovereign socialist secular democratic republic. पर लेकिन ये कब ऐड किए गए, इसमें कई सारे सब फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट करके ऐड किए गए, आप लोगों को पता है। तो क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को देना है, देखता हूं कौन कौन से आंसर यहां पर देता है कि स्टार्टिंग में 1950 में कौन कौन से शब्द यहां पर नहीं थे, तो आप लोगों को ये बताना है, ठीक है। तो देखता हूं सही आंसर कौन देता है। चलिए इतना बता देता हूं, सेक्युलर यहां पर नहीं था, ठीक है। अब यहां पर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक था या सोवरन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक था, ये आप लोगों को बताना है, इसमें से चूज करना है, ठीक है। राइट टू प्रॉपर्टी के बारे में भी एक ही बड़ी बड़ा ही आसान सा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था। बोला गया legal right available to citizen only, property citizen ले सकते हैं क्या बस only, legal right available to anyone, fundamental right available to citizen only, neither fundamental right nor legal right. सही आंसर क्या है यहाँ पर आप लोगों को ये बताना है, ठीक है। देखता हूँ कौन सी आंसर देता है। <laughs> वैसे आंसर भी है, ठीक है। राइट टू प्राइवेसी, इसको तो अगर तुमने आंसर नहीं दिया ना तो मेरा पढ़ाना बेकार है, मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे ये ढाबा बंद कर देना चाहिए, <laughs> बाबा का ढाबा बन जाएगा, ठीक है। <laughs> राइट टू प्राइवेसी के बारे में बात कर रहे हैं, ये UPSC में पूछे गए क्वेश्चन है तीनों के तीनों, ठीक है। तो मुझे लगा आप लोगों को थोड़ा सा और नज़ारा दिखा दूं, तो इस तरीके से तैयारी करो कि तैयारी ऐसी रही। फीडबैक जरूर देना यार, लाइक या डिसलाइक कर कर बता सकते हैं, एक सेकंड लगेगी जस्ट आपके, मुझे पता चल जाएगा कि मैं किस डायरेक्शन में पढ़ा रहा हूँ। फीडबैक आप लोगों से इसलिए मांगता हूँ ताकि मुझे पता चलता रहे। इसी के साथ में कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कोई भी डाउट हुआ करें, या फिर अगर तारीफ लिखनी हो आप लोगों को पर्टिकुलर टॉपिक की तो तारीफें भी आप लोग कर सकते हैं। तारीफ करने से ना मुझे कॉन्फिडेंस मिलता है, कंजूसी नहीं बरतनी है। जैसे मैं आप लोगों की तारीफें करता हूँ, क्या आंसर देता हूँ, उन्हें <laughs> उन्हें कहते हैं एक तरीके से शानदार आंसर देते हो। अच्छे से पढ़ो यार, ज़िंदगी में आगे बढ़ो, यही बस एक दुआ है दिल से, और अपनी अच्छी अच्छी पोजीशन लेकर अपने परिवार को और अपनी ज़िंदगी को बहुत बेहतरीन डायरेक्शन दो, ठीक है। यार ये एक ऐसा टॉपिक है जो अक्सर मेरे दिल के काफ़ी करीब रहता है, क्योंकि जब भी यहाँ पर किसी की हेल्प करने की बात आती है तो वो जो टॉपिक होता है वो कहीं ना कहीं इंसानों को सशक्त बनाने का काम करता है। यानी कि अगर यहाँ पर नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी न हो तो बहुत सारे लोगों को न्याय न मिले। जैसे कि गवर्नमेंट जो है कई सारी ऐसी सपोर्ट प्रोवाइड कराती है जिससे कि जो गरीब तबका है सोसाइटी का उसको भी फ़ायदा हो सके। तो यहाँ पर न्याय सबके लिए ये इनका फोकस एरिया रहता है, access to justice for all. तो ये NALSA आप लोगों ने सुना होगा, NALSA legal service, national legal service authority of India. तो आप लोगों ने जजमेंट भी सुना होगा, याद है नालसा जजमेंट? <laughs> बताइए कौन सा था वो जजमेंट जो मैंने आप लोगों को कई बार पढ़ा है। तो वही लीगल सर्विस अथॉरिटी है यहाँ पर। याद नहीं आ रहा तो मैं याद दिलाता हूँ आप लोगों को, नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी, ये इसका जो जजमेंट था वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया 2014 का जजमेंट था। कुछ कुछ याद आया? <laughs> 2014 का वो जजमेंट जिसमें ट्रांसजेंडर कम्युनिटी को थर्ड जेंडर क्रिएट करने की बात की गई यहाँ पर, यानी कि मेल होते हैं और फीमेल होते हैं, ये तो आप सब लोगों को पता है, पर लेकिन एक नया जेंडर और होना चाहिए जिसको ट्रांसजेंडर बोला गया। तो यहाँ पर जो हिजरा, किन्नर कई नाम से हम लोग पुकारते हैं, उनको एज ए थर्ड जेंडर यानी कि ट्रांसजेंडर के तौर पर जो आइडेंटिफाई किया गया, उसमें इस पर्टिकुलर अथॉरिटी का जो है काफ़ी बड़ा योगदान आप लोग बोल सकते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, 2014 का ये जजमेंट है जिसके बारे में आप लोग याद रखिएगा। इसी के बेस पर थर्ड जेंडर क्रिएट किया गया उस कम्युनिटी के लिए जिसको कोई सोसाइटी में काउंट ही नहीं कर रहा था। अब आगे चलकर उनके अधिकार के बारे में बात की जाती है, उनकी लिए कई सारी सोशल सिक्योरिटी सर्विसेज के बारे में बात की जाती है, तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें आगे देखने को मिलती है। पर लेकिन शुरुआत की जो नींव रखी गई वो यहाँ पर इस पर्टिकुलर अथॉरिटी के द्वारा रखी गई। आप लोग बोलोगे सर यहाँ पर ये बाई वीर क्या लिख रखा है, ये जो पिक्चर उठाई गई है ये उठाई गई है पॉलिटी के लेक्चर से, ठीक है। और पॉलिटी का लेक्चर जो है कंप्लीट एक पर्टिकुलर टॉपिक है पॉलिटी के अंदर में, तो वो आप लोगों का यहाँ पर अभी कवर हो जाएगा, जिससे कि आप लोगों को कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। ये न्यूज़ में क्यों है पहले हम लोग उसके बारे में बात कर लेते हैं। बात की जा रही है यहाँ पर UPSC prelims GS paper 2 polity के अंदर आप लोग इसको कवर करके देख सकते हैं। और यहाँ पर ये पीआईबी के अंदर आप लोगों का टॉपिक जो है वो कवर किया गया है। तो इस तरीके से जो सोर्स है वो काफ़ी एक ऑथेंटिक सोर्स आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं इसकी एक स्ट्रक्चर को हम लोग समझ लेते हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और कब इसको स्टेब्लिश किया गया, यानी कि ये पैदा कहाँ से हुआ, पहले तो हम लोग वो समझ लेते हैं जहाँ से इसका एक तरीके से मूल है, जहाँ से इसका बेस है। जैसे हम लोग क्या करते हैं, कई बार आप लोगों ने देखा होगा इसे गाँव से निकल कर आता है, तो हमारा बेस गाँव का है, ठीक है।
एक शब्द यूज किया था मूल अधिकार, ठीक है। तो एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं मूल अधिकार है कि जहाँ से हमारा मूल निकल कर आया, ठीक है। तो यहाँ पर एक तरीके से इसको अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड किया गया। जैसे कि अगर बात करते हैं हमारे जो आज की डेट में एडमिनिस्ट्रेशन में जो यूनिट है डिस्ट्रिक्ट, तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर डिस्ट्रिक्ट जज जो है उसको डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी एक तरीके से उसका हेड रहता है। स्टेट लेवल पर जो है चीफ जस्टिस ऑफ स्टेट का जो हाई कोर्ट है वो यहाँ पर इसका हेड रहता है। और यहाँ पर नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी का जो हेड है वो रहता है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। ये बनाई गई थी यहाँ पर कब, लीगल सर्विस अथॉरिटी एक्ट आया था 1987 यानी कि 1987 में। तो उस टाइम पर यहाँ पर इसको बनाया गया ताकि उन लोगों को भी न्याय प्रोवाइड कराया जा सके जिन लोगों को न्याय नहीं मिल पाता है। आप लोग बोलोगे न्याय क्यों नहीं मिल पाता है, हमारी कंट्री में तो सुप्रीम कोर्ट भी है, हाई कोर्ट भी है, नीचे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट भी है, सेशन कोर्ट भी है, फिर न्याय क्यों नहीं मिल पाता है? न्याय इसलिए नहीं मिल पाता है क्योंकि सबके पास में आप लोगों के जितने पैसे नहीं होते कि वो कोर्ट में जाकर आसानी से कोर्ट पहनकर केस लड़ सके, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि एक तरीके से वो केस पड़े रहते हैं जेल के अंदर में, पर लेकिन कभी रिहा नहीं हो पाते, इवन जमानत करने के भी किसी के पास में पैसे नहीं होते हैं, तो यहाँ पर कंडीशन खराब हो जाती है। तो इसके चलते सोल्यूशन क्या है कि उनकी तरफ से कोई लॉयर होए या फिर यहाँ पर कोई लोक अदालत लगाई जाए, या कोई ऐसा सोल्यूशन निकाला जाए ताकि जो भी ऐसे लोग हैं जो ऑलरेडी जो गुनाह कर कर जेल के अंदर में है, उससे ज़्यादा ऑलरेडी जेल में वो टाइम काट चुके हैं। तो जब जेल में ऑलरेडी टाइम काट लिया, मान लीजिए कोई एक्सीडेंट हो गया मेरे से, ठीक है, उसकी सज़ा जो है माइनर किसी को इंजरी आ गई, उसकी सज़ा जो है वो 3 महीने है। मैं पिछले जो है 3 साल से जेल में पड़ा हूँ, मुझे निकाल दो भाई साहब यहाँ पर, जो मैंने हर जो मेरी जो एक हरकत हुई थी मेरे से, जो गलती हुई थी, उससे ज़्यादा मैं यहाँ पर ऑलरेडी जेल में काट चुका हूँ, ठीक है। तो फिर क्या होगा, फिर देखेंगे कि यहाँ पर कौन कौन ऐसा इंसान है जो माइनर माइनर हरकत करके यहाँ पर आए और उससे ज़्यादा जेल में रह चुका है जो वो जुर्म करके गए हैं। बहुत सारे लोग ऐसे आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो इसके चलते यहाँ पर उनके लिए कोई ना कोई सोल्यूशन निकालने की कोशिश भी यहाँ पर की जाती है, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। इंपॉर्टेंट बात क्या है यहाँ पर जो आप लोगों को पता होनी चाहिए, इंपॉर्टेंट बात यार यहाँ पर यह है कि हमारे संविधान निर्माताओं को भी पता था कि ऐसी कोई चीज़ें देखने को मिल सकती हैं, तो इसलिए यहाँ पर कुछ ना कुछ ऐसी जो वो हिंट छोड़कर चले जाते हैं ताकि आगे आने वाले टाइम में दिक्कतें नहीं देखने को मिले। आर्टिकल 39 ए संविधान के अंदर में वो फ्री लीगल एड के बारे में बात करता है टू द पुअर, यानी कि जो गरीब तबका है सोसाइटी का, जो कि खुद से कोई सर्विस नहीं ले सकता है, तो भाई साहब उसका भी कोई रहनुमा होना चाहिए ना। तो वीकर सेक्शन को यहाँ पर सोसाइटी में जस्टिस मिल सके तो उसके ऊपर फोकस किया जाता है। इसीलिए जब पार्ट थर्ड के अंदर में आप लोग जाते हैं, जिसको आप लोग फंडामेंटल राइट यानी कि मौलिक अधिकार बोलते हैं, आर्टिकल 12 से लेकर आर्टिकल 35 तक का, उसमें आर्टिकल 14 और आर्टिकल 22 जो है ये यहाँ पर अनिवार्य है स्टेट को करता है कि आप लोगों को यहाँ पर इक्वलिटी बिफोर लॉ होना चाहिए लीगल सिस्टम के तहत। और वो इक्वलिटी कब होगी, जब सामने वाले के पास में कोई वकील ही नहीं रहेगा, सामने वाले के पास में कोई सपोर्ट ही नहीं रहेगा, तो इक्वलिटी कहाँ से आ जाएगी। <coughs> ये तो वही बात हो गई कि दो बच्चों का एग्जाम कंडक्ट कराना है आप लोगों को। एक बच्चे के पास में एसी है, प्रॉपर इंटरनेट है, प्रॉपर मोबाइल है, प्रॉपर लैपटॉप है, प्रॉपर टैबलेट है और घर में खाना बना बनाया प्रॉपर मिल जा रहा है। एक वो इंसान पेपर देने जा रहा है। एक इंसान वो है कि जो अपना खाना अपने आप बनाता है, अपने घर वालों का भी खाना बनाता है, ऊपर से उसके पास में मोबाइल फोन है ले दे के, वो भी वो भी वहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी एरिया में रहती नहीं है, मच्छर मक्खी पता नहीं क्या क्या खाट रहे हैं, टोटल खाना जो है वो, वो भी ढंग का नहीं मिल पाता है टाइम पर। एक ही इंसान कॉम्पिटिशन लड़ रहा है। तो ये तो एक तरीके से लेवल प्लेइंग फील्ड तो ये हुआ नहीं। तो इस तरीके से बन सकता है कि इसको भी कुछ सर्विस तो प्रोवाइड कराओ कम से कम। अगर कट ऑफ यहाँ पर इसका ज़्यादा रखा है तो इसका थोड़ा कम रखो फिर, क्योंकि इसके पास में सर्विस ही नहीं है। तो एक इक्वल अपॉर्चुनिटी यहाँ पर मिलनी चाहिए। आप लोग अगर रेस करोगे एक पर्टिकुलर ग्राउंड के अंदर में, आप लोगों ने देखा होगा जो बाहर वाले गोले पर जो आदमी खड़ा होता है ना, वो सबसे आगे खड़ा होता है, अंदर वाले जो गोले पर वो थोड़ा पीछे रहता है, इससे अंदर वाले पर और पीछे रहता है, ताकि एक लेवल प्लेइंग फील्ड इनको मिल जाए। ये चीज़ें यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलती है। तो उसी को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर नाइनटीन एटी सेवन, उन्नीस सौ सतासी में आंखें खुली गवर्नमेंट की ओर लगा कि एक कानून लेकर आना चाहिए, क्योंकि यार अगर कानून नहीं लाएंगे तो कैसन काम चलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर तब कानून लेकर आया गया, बोला गया लीगल सर्विस अथॉरिटी एक्ट। तो इसको यहाँ पर लेकर आएंगे और इसके तहत यहाँ पर जो है लोगों को प्रॉपर एक सर्विस प्रोवाइड कराई जाएगी। तो यहाँ से फिर चीज़ें आगे प्रोवाइड कराना स्टार्ट कर दी और फोर्स में आ गया ये उन्नीस सौ पचानवे। ये भी इंटरेस्टिंग लगता है मुझे कई बार अपने देश के अंदर में, जो कि थोड़ा सा सोचने वाली बातें हैं। तुम ऑलरेडी एक काम को कर चुके हैं नाइनटीन एटी सेवन में, यानी कि कानून बना चुके हो आप लोग नाइनटीन एटी सेवन में, पर लेकिन उसको इंप्लीमेंट करने में भी आप लोगों को सात से आठ साल लग गए। तो ये काफ़ी बुरी बात आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलती है। सेम ऐसा हुआ यहाँ पर नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी वाला जो यहाँ पर केस था, दो हज़ार चौदह का केस था यहाँ पर, दो हज़ार उन्नीस में जाकर यहाँ पर इसके ऊपर कानून बन रहा है। तो ये काफ़ी बड़े इशू देखने को मिलते हैं कई बार। कई बार फिर से कोर्ट को आकर बताना पड़ता है, भाई साहब दरवाजा खटखटा के टक टक टक, अरे उठ जाओ, अरे वो कानून पास किया था आप लोगों ने, इंप्लीमेंट कर दो भाई, कब करोगे। सेम ऐसा देखने को मिला आप लोगों को जब यहाँ पर एट्टी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट किया गया दो हज़ार दो में। क्या किया गया कि फंडामेंटल राइट बनाना है एजुकेशन को दो हज़ार दो में। चलो भाई साहब यहाँ पर ये हो गया कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट। कानून कब बन रहा है इसके ऊपर? कानून बन रहा है दो हज़ार नौ में, समझ रहे हैं, सात साल यहाँ पर लग गए। तो ये ऐसी जो ये होले होले जो गाड़ी चलती है ना, ये काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करती है सोसाइटी में। इसीलिए कई बार गवर्नमेंट की सर्विसेज के ऊपर लोग क्वेश्चन मार्क लगाकर प्राइवेट सर्विसेज में अपना काम करना ज़्यादा पसंद करते हैं। नेशनल यूनिफॉर्म अगर बात करें, नेशनल वाइड यूनिफॉर्म नेटवर्क होना चाहिए ताकि free component legal service provide कराया जा सके। मान लीजिए मैं आज की डेट में दिल्ली के अंदर रहता हूँ तो मुझे तो सर्विस अच्छी खासी मिल जाती है, वहाँ पर सारी चीज़ें अवेलेबल है। पर सोचो कोई बंदा ऐसा है, वो बिहार के अंदर किसी गाँव में बैठा है, या फिर वो उड़ीसा के अंदर किसी गांव में बैठा है, या फिर वो गुजरात के अंदर किसी गांव में बैठा है, तमिलनाडु के अंदर किसी गांव में बैठा है, उसका क्या होगा? तो यहाँ पर उसके ऊपर फोकस देकर चलना जरूरी है, इसीलिए इक्वल अपॉर्चुनिटी तभी मिल पाएगी। तो national legal service authority act जो है वो यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूट की गई नाइनटीन एटी सेवन में, ताकि एक इक्वल अपॉर्चुनिटी लोगों को प्रोवाइड कराया जा सके और यहाँ पर एक तरीके से सोल्यूशन निकाला जा सके जो जस्टिस को लेकर अभी प्रॉब्लम देखने को मिलती है।
बाकी इसमें समझाने वाला कोई है नहीं, ये तो बेसिक चीजें हैं कि यहाँ चीफ जस्टिस ऑफ INDIA यहाँ पर सेंटर पे रहता है, मैंने बताया दिया आप लोगों को। फिर यहाँ पर जो सीनियर मोस्ट जो यहाँ पर जज होगा सुप्रीम कोर्ट का, वो एग्जीक्यूटिव चेयरमैन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा सेकंड, ठीक है। इसी के साथ में सिमिलर स्टेट और डिस्ट्रिक्ट लेवल पर आप लोगों को नजर आ जाएगा। Chief justice of high court और chief justice of district court वो आप लोगों को देखने को मिलेंगे। प्राइम ऑब्जेक्टिव क्या है, जल्दी से जल्दी न्याय मिले और इसी के साथ में जो जुडिशरी के ऊपर बर्डन है उसको थोड़ा कम किया जाए। तो यानी कि एक तरीके से जैसे बोलते हैं ना, माँ बाप के ऊपर बोझ कम करना है तो आप लोगों को कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। तो ये समझो कि यहाँ पर ऊपर जुडिशरी के ऊपर बर्डन कम हो, उसके लिए यहाँ पर ये एक बच्चा बनाया गया ताकि आगे चलकर ये नीचे ही काम को निपटा दे, ऊपर माँ बाप के ऊपर ज्यादा बर्डन न पड़े। और ज्यादा फोकस किसके ऊपर रहता है, जैसे महिला हो गई, बच्चे हो गए, schedule caste, schedule tribe, industrial जो वर्कर हो गए, डिसेबल पर्सन हो गए, या फिर कोई भी ऐसे लोग जो कि लगता है काफी ज्यादा दिक्कत फेस कर रहे हैं यहाँ पर, तो उनके लिए यहाँ पर एक फ्री लीगल जो सर्विस है वो प्रोवाइड कराई जाती है। इनकी प्रायोरिटी जो है वो यहाँ पर इनको देखने को मिलेगी, जिसके बेस पर चीजें जो है ये एक तरीके से इक्वलिटी के दायरे में आ पाते हैं। जो ये छोटा सा टॉपिक मैंने आप लोगों को पढ़ाया, इसी में से आप लोग आसानी से क्वेश्चन सोल्व करके निकल जाओगे और आप लोगों को पता भी नहीं चला कि मैंने एक क्वेश्चन आप लोगों का तैयार करवा दिया UPSC का। देखते ही देखते बात की जा रही है नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी के बारे में। बोला जा रहा है कि कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है। बोला गया है ऑब्जेक्टिव इसका प्रोवाइड कराने के लिए फ्री, एक तरीके से फ्री एंड इसी के साथ में कॉम्पिटेंट लीगल सर्विस एक वीकर सेक्शन के लिए सोसाइटी के लिए on the basis of equal opportunity, यानी कि सबको एक इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलती है, उसके बेस पर यहाँ पर एक लीगल सर्विस जो है वो इनके द्वारा प्रोवाइड कराई जाती है। दूसरा बोला गया है issue guidance for the state level जो सर्विस अथॉरिटी होती है और implement the legal programme and the scheme throughout the country, यानी कि स्टेट लेवल पर सबको गाइडेंस दी जाती है कि आप लोग ऐसे ऐसे काम करोगे ताकि सारे लेवल पर अच्छे से चीज़ों को इंप्लीमेंट किया जा सके। कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? ए में बोला गया वन ओनली, बी में बोला गया टू ओनली, सी में बोला गया बोथ और डी में बोला गया नाइदर वन नो टू। अभी क्या क्या बोला है कि सबसे ऊपर सबसे ऊपर हो गया यहाँ पर सेंट्रल लेवल पर, यानी कि एक तरीके से सुप्रीम कोर्ट के लेवल पर, फिर यहाँ पर स्टेट और फिर डिस्ट्रिक्ट। तो वहाँ पर सबसे ऊपर जो है वो अथॉरिटी रहती है उनके पास में, और जुडिशरी जो है हमारे देश में यूनिटरी आप लोगों को देखने को मिलेगी, यानी कि सुप्रीम कोर्ट सबके पापा हैं, फिर नीचे हाई कोर्ट और फिर नीचे आप लोगों को यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, यानी कि कोई को केस डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में से हाई कोर्ट में जाएगा, हाई कोर्ट में सुप्रीम कोर्ट में जाएगा, तो इस तरीके से देखने को मिलेगा। जबकि अगर United State of America USA में आप लोग जाओगे, वहां पर हाई कोर्ट के अंदर ही हाईएस्ट अपीलिंग अथॉरिटी है, जबकि हमारी कंट्री में सुप्रीम कोर्ट आप लोगों को देखने को मिलता है। तो आंसर क्या हो गया? आंसर यहाँ पर सी हो गया, यानी कि दोनों की दोनों स्टेटमेंट एग्जैक्ट यानी कि बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, तो कोई कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए। 2020 में ये क्वेश्चन पूछा गया। इस क्वेश्चन को डिस्कस करने के लिए मैं फिर से पीछे स्लाइड पर चलूंगा, जो पॉइंट मैंने यहाँ पर छोड़ दिया था जानबूझकर, क्योंकि मुझे पता था क्वेश्चन डिस्कस करूंगा तो उस टाइम पर आप लोगों को बताऊंगा और अच्छे से। Person whose national income does not exceed 1 lakh इसी के साथ में in Supreme Court legal service committee the limits is one two five zero zero zero, यानी कि यहाँ पर जो मिनिमम जो लिमिट है यहाँ पर अब अगर आप लोग बोल सकते हैं वो वन लाख है यहाँ पर, सो यहाँ पर मैक्सिमम लिमिट, ठीक है। तो इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए जिसको लीगल सर्विस मिल रही है। एनुअल इनकम इससे कम होनी चाहिए इंसान की। अब समझते हैं यहाँ पर बोला गया person with annual income of less than one lakh, अगर बात करें नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी की फ्री सर्विसेज उसको मिल जाएगी। ये पहली स्टेटमेंट है, पहली स्टेटमेंट करेक्ट हो गई, तो यहाँ से आप लोग इसको करेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जब पहली स्टेटमेंट नहीं है तो इसका मतलब दोनों गए, ओके। जो मैंने पढ़ाया उसके बेस पर आप लोग इतना तो सोल्व कर लिया। अभी एक यहाँ पर बोला गया कि all senior citizen, all senior citizen अगर आप लोगों को पता हो तो यहाँ पर आप लोगों को मैं बताना चाहता हूँ, ऑल सीनियर सिटीजन है जो उसके लिए जो भी स्कीम लाई जाती है स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा अपने बेसिस पर वो चेंज लाई जाती है, ठीक है। अलग अलग स्टेट गवर्नमेंट अलग अलग सर्विस प्रोवाइड कराती है यहाँ पर, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। ट्रांसजेंडर के लिए यहाँ पर लेस देन टू लाख आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो आंसर क्या हो गया, आंसर यहाँ पर इसका ए हो गया। तो इस तरीके से समझ सकते हैं। तो एलिमिनेशन मेथड आप लोगों के लिए यहाँ पर यूज होगा। National legal service authority day जो है वो नवंबर के महीने में सेलिब्रेट किया जाता है। अब नवंबर की डेट क्या है ये आप लोगों को बतानी है। देखता हूँ कौन कौन यहाँ पर सही क्वेश्चन का आंसर देता है। मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि आप लोग जो भी पढ़ते हैं उसका बाद में उसका क्वेश्चन का आंसर आप लोग जरूर दिया करो, अच्छा लगता है मुझे भी, ठीक है। बाकी फीडबैक भी दे दिया करो, जो भी आप लोगों को लगता है, कैसे आप लोगों को लगता है टॉपिक, तो लाइक या डिसलाइक कर कर आप लोग बता सकते हो, रेदर देन आप लोग कमेंट कर कर भी कोई प्रॉब्लम हो तो बता सकते हो, ठीक है। तो इतना कंप्लीट टॉपिक, आई होप कि माइंड में क्लैरिटी आ गई होगी अच्छे से। बहुत ही इंटरेस्टिंग, बड़ा ही प्यारा और एक बेहतरीन सा टॉपिक आप लोगों को ये देखने को मिलेगा। और सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बड़ा ही अच्छा काम किया गया है, सुप्रीम कोर्ट को अप्रिशिएट करने लायक मूव आप लोग बोल सकते हैं। अगर आप लोग आते हैं राजस्थान, गुजरात, हरियाणा और दिल्ली, ठीक है, तो ये टॉपिक आप लोगों के लिए और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। यानी कि वैसे तो इंपॉर्टेंट सबके लिए है, पर लेकिन अगर इन एरिया से आते हैं तो और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। वो कैसे हो जाता है मैं भी आप लोगों को बताने वाला हूँ। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बड़ा ही शानदार सा डिसीजन दिया गया और बोला गया कि जो ग्रीन प्रोटेक्शन है उसको एक्सटेंड किया जा रहा है, खासकर किसके लिए, अरावली रेंज के लिए। तो तो Supreme Court extends green protection to the forest, जो लैंड है खासकर अरावली वाले रीजन की। अरावली का नाम आप लोगों ने सुना होगा, अरावली की पहाड़ियां। क्या आप लोगों को पता है कहां से कहां तक फैली हुई है? वीडियो को पॉज कर कर यहीं पर ही बता दो, देखता हूं कौन से आंसर देता है, ठीक है, देखता हूं कौन बनेगा SLV कमांडो। ओके, क्वेश्चन जो है काफी इंपॉर्टेंट बन जाएगा UPSC प्रीलिम्स के अंदर भी। जीएसए पर जो इन्वायरमेंट वाला टॉपिक है वहां पर भी आप लोग इसको कनेक्ट करके देख सकते हैं। सबसे पहले तो ये याद रखिए यार, जो अरावली की जो पहाड़ियां हैं वो कहां कहां से होकर गुजरती हैं, ये ऐसी चीजें हैं जो अक्सर आप लोगों को पता होनी चाहिए। कोई पूछेगा बच्चा कि बताओ भैया या बहन कि हाँ कि आप लोग सुना UPSC की तैयारी कर रहे हो, चलो एक छोटा सा क्वेश्चन बताओ, आज टीचर ने इस क्लास में पूछा था, तो आप लोग उसे पूछेगा, आप लोग बोलोगे यार ये तो पता ही नहीं है, बोला ऐसी तैयारी कर रहे हो ऐसे बनोगे IAS है।
<laughs> बेइज्जती करके निकल जाएगा। तो ऐसी ऐसी चीज़ें याद रखा करो, ठीक है। तो अरावली की जो यहाँ पर अगर पहाड़ियों के बारे में आप लोग बात करें या फिर अरावली की रेंज के बारे में बात करें तो इसके बारे में कुछ बातें आप लोगों को पता होनी चाहिए। जैसे कि कुछ पॉइंट्स मैं आप लोगों को बता देता हूँ। सबसे पहले तो इसकी जो रेंज है, इसके बात करें हाईएस्ट जो आप लोगों को देखने को मिलेगी, इसकी जो रेंज है खासकर जो हाईएस्ट जो पीक बोलते हैं उस पर गुरु शिखर है, ठीक है। याद कैसे रखना है, जीएस का पेपर है, ठीक है, गुरु शिखर सबसे हाईएस्ट आप लोगों को रेंज देखने को मिलेगी। इसी के साथ में इसकी जो लंबाई है, यानी कि अगर बात करें यहाँ पर जो फैला हुआ है तो काफ़ी लंबे रेंज में फैला हुआ है, अप्रोक्सीमेट माना जाता है कि 670 किलोमीटर, ठीक है। तो साउथ वेस्ट डायरेक्शन आप लोगों को नियर दिल्ली भी देखने को मिलेगा। तो राजस्थान, हरियाणा और इसी के साथ में ये खासकर एंड हो रहा है अहमदाबाद में, गुजरात के अंदर में, और इधर दिल्ली में आके, यानी कि यहाँ पर दिल्ली में एंड हो रहा है और यहाँ पर अहमदाबाद में गुजरात के अंदर आप लोगों का एंड होता हुआ यहाँ पर ये नजर आएगा। तो यानी कि ये पर्टिकुलर एरिया है जिसमें ये फैला हुआ है। तो इस पर्टिकुलर रेंज के ऊपर जो भी ग्रीन कवर है उसको प्रोटेक्ट करने की बात की जा रही है और खासकर हरियाणा पर पूरा फोकस है। हरियाणा के अंदर में सेक्शन 4 जो है पंजाब लैंड प्रिजर्वेशन एक्ट, जिसको PLPA आप लोग बोलते हैं, उसके तहत बोला गया कम से कम आप लोगों को प्रोटेक्शन तो प्रोवाइड करानी ही करानी पड़ेगी, क्योंकि ये कानून है 1980 का फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट, उसके तहत आप लोग यहाँ पर जो भी आज की डेट में डेवलपमेंट के जो काम चल रहे हैं इसके ऊपर धड़ल्ले से, और इसकी वजह से यहाँ पर जो हरकतें हो रही हैं, यहाँ पर जो ग्रीन कवर जो है वो खत्म हो रहा है और बहुत सारे इश्यूज देखने को मिल रहे हैं, उसके ऊपर आप लोगों को कोई ना कोई सोल्यूशन निकालना ही निकालना पड़ेगा। तो यानी कि कोर्ट जो है वो यहाँ पर सख्त हो गया है, कोर्ट जो है वो सख्त लोंडा बन गया कि ये हरकतें तुमको नहीं करने दूंगा, क्योंकि तुम तो भाई साहब ऐसे काम कर रहे हो जैसे तुमको लग रहा है कि किसी बेगानी शादी में रसगुल्ले खाने पहुंचे हो, खा लो जितना खा लो, पेट तुम्हारा है, पर लेकिन वो कहना है पेट तुम्हारा ही है, भले ही माल दूसरे का हो, बर्बाद तो हो जाओगे, इसलिए थोड़ा देख के काम करो, ठीक है। तो इसमें प्रोटेक्ट करने की बात की जा रही है। कोर्ट ने डायरेक्ट किया स्टेट गवर्नमेंट को कि to clear any non forest activity, ठीक है, इस लैंड से, तो 3 मंथ से पहले आप लोगों को पूरा कंप्लायंस और रिपोर्ट तैयार करनी पड़ेगी। एक ऐसा जजमेंट यहाँ पर अभी देखने को मिला, यानी कि सख्त लोंडा हो गया कोर्ट, ऐसा मैंने आप लोगों को बोला। इसका मतलब यह है कि पास्ट में जो भी यहाँ पर ऑर्डर दिए गए हैं उसको भी ढंग से लेकर चलने की बात की जा रही है। हरियाणा क्या बोल रहा है, हरियाणा अपने कुछ एक तर्क रख रहा है इस पर। हरियाणा स्टेट कह रहा है 2018 में जो ऑर्डर होता है इसका मतलब 100% एरिया जो 11 जो डिस्ट्रिक्ट है 22 डिस्ट्रिक्ट में से खासकर बात करें तो इस पर्टिकुलर रेंज के अंदर देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो उनको दिक्कत देखने को मिल रही है, ऐसा लग रहा है कि यार हमारा तो आधा एरिया इसी के अंदर में आ गया। सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि तुम तो अपने एक तरीके से मजे मजे में यहाँ पर सारी चीज़ें इतनी नहीं बर्बाद करते जा रहे हो, पर लेकिन उनके बारे में भी सोचो जो यहाँ पर आने वाले टाइम पे जो जनरेशन है, तो उसके बारे में बातें की जा रही है। ये सारी कहानी यहाँ पर लिखी है कि क्या क्या बातें यहाँ पर प्रोटेक्ट करने की बात की जा रही है, पास्ट में क्या ऑर्डर आ चुके हैं यहाँ पर जो मैंने भी आप लोगों को बताया, हरियाणा क्या बोल रहा है वो आप लोगों को बताया, और सुप्रीम कोर्ट अपनी बातें बता रहा है कि यहाँ पर किस तरीके से हरकतें कर रहे हो और इसको प्रोटेक्ट आप लोगों को करना है। तो इसका मतलब सीधा सीधा ये हो गया कि एक तरीके से एक एक डायरेक्शन दी जा रही है कि आप लोगों को यहाँ पर काम करना ही करना पड़ेगा, ऐसा आप लोग यहाँ पर बोल सकते हो।
कुछ बातें अगर बात करूं जैसे गुजरात टू दिल्ली आप लोगों को देखने को मिलेगा, हरियाणा राजस्थान गुजरात दिल्ली, तो टोटल मिलाकर लगभग 720 किलोमीटर आप लोगों को देखने को मिलेगा। मैंने 600 कुछ बोला था क्या, 720 के करीब है, ठीक है। इसी के साथ में अरावली रेंज आप लोगों को देखने को मिल रही है। और यहाँ पर अगर बात करें मेनलैंड यूरेशियन, जो यहाँ पर प्री इंडियन सब कॉन्टिनेंट जो कोलाइड्स हुआ विद द मेनलैंड यूरेशियन, आप लोगों ने इसको देखा होगा ना, वो जो एक तरीके से प्लेट टेक्टोनिक्स थ्योरी होती है ज्योग्राफी के अंदर में, एक बार जाकर जीआईएफ सर्च कर लेना आप लोग किस किस तरीके से प्लेट खिसक रही है, तो आप लोग कई सारी चीजें समझ पाओगे। जो ये अरावली रेंज है ना, ये सबसे पुरानी एक हिली रेंज के तौर पर भी यहाँ पर जानी जाती है, ये आप लोग याद रखिएगा, काफी पुरानी है। यहाँ पर कार्बन डेटिंग से पता चलता है कि लगभग ये फिफ्थ सेंचुरी बीसी से आप लोगों को देखने को मिल रही है ये पर्टिकुलर एरिया में। गुरु शिखर यहाँ पर पीक आप लोगों के सामने नजर आ रहा है, ठीक है, जिसकी हाईएस्ट जो ऊंचाई आप लोग यहाँ पर देखते हैं एक हजार सात सौ ये बाईस मीटर, ठीक है, हाईएस्ट पीक इस अरावली रेंज के अंदर में आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। गल्फ ऑफ खंबात, ठीक है, एक तरीके से आप लोग समझ सकते हैं यहाँ पर जो इन जो Gulf of Khambhat and the other into the Andhra Pradesh in Karnataka जो आप लोगों को देखने को मिलती है, ये बिल्कुल उसके टाइम की आप लोगों को यहाँ पर जो इसकी रॉक्स वगैरह है वो देखने को मिलेगी। यानी कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि एक तरीके से आप लोगों को जो इसकी अरावली की जो एक्सटेंशन है वो वहाँ तक भी कई बार यहाँ पर मानी जाती है, यानी कि पुरानी इस तरीके की रेंज जो है वहाँ पर देखने को मिलती है। अरावली रेंज जो है यहाँ पर आगे चलकर बोला जाता है कि यहाँ पर अरावली जो यहाँ पर काराटोन और बुंदेलखंड जो कार्टून वाले रीजन में यहाँ पर, ठीक है, इसी के साथ में और भी कई सारी जो रिवर्स हैं वो यहाँ से निकल कर आती है। बेसिक चीजें देखिए आप लोगों के लिए डाली गई हैं, अगर देखा जाए तो कई बार छोटी छोटी चीजें आप लोग इसके बारे में याद रखोगे तो कंफ्यूजन नहीं होगा। जैसे अरावली रेंज आप लोगों को देखने को मिली, ऐसे विंध्या रेंज है, सतपुरा रेंज है, कई सारी रेंज है, वेस्टर्न घाट वगैरह, ये सारी चीजें आप लोगों को देखने को मिल रही है। यहाँ पर माउंट एवरेस्ट हो गया, तो इसी के चलते यहाँ पर ये कुछ चीजें भी आप लोग याद रख सकते हैं, ठीक है। कई बार छोटे छोटे से कई सारे क्वेश्चन बन जाते हैं ना अक्सर एग्जाम में। सिग्निफिकेंस क्या होगा, सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर आ रहा है, एक तो यहाँ पर जो मरुस्थलीकरण हो रहा है यानी कि यहाँ पर डेजर्ट होता जा रहा है उसको रोकना है। बायोडाइवर्सिटी काफी ज्यादा है यहाँ पर, अगर बात करें प्लांट्स और स्पीसीज की, उसको कैसे प्रोटेक्ट करना है। इंपैक्ट जो क्लाइमेट चेंज का हो रहा है यहाँ पर इस पर्टिकुलर रीजन में, तो यहाँ पर उस पर कैसे काम करना है, जिसकी वजह से यहाँ पर दिक्कतें देखने को मिल रही है मानसून के टाइम पर या फिर दूसरे टाइम पर। ग्राउंड वाटर रिचार्ज करना है जिससे वाटर टेबल आगे बढ़ती है, और वाटर टेबल आगे बढ़ती है तो हम लोग को पीने का पानी मिलता है, तो उसके ऊपर फोकस देकर यहाँ पर चलना है। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि एक तरीके से यहाँ पर पोल्यूशन भी आप लोगों को चेक करना है। इस रेंज को लंग्स बोला जाता है, ताकि दिल्ली को अगर पोल्यूशन फ्री बनाना है तो ये काफी बड़ा रोल प्ले कर सकती है, पर लेकिन हम लोग जो है इसको इग्नोर करते हैं तो ये सही तरीका नहीं है। UPSC ने 2010 में क्वेश्चन पूछ लिया आप लोगों से मजे मजे में, रिवर लूमी के लूनी के बारे में आप लोगों से पूछ लिया, तो आप लोगों से क्वेश्चन पूछा गया है कहाँ पे फ्लो होती है, कहाँ पे जाकर गिरती है, तो ये ऑप्शन है। इंटरेस्टिंग चीज यहाँ पर ये इनडायरेक्ट वे में बोला जाए तो ये अरावली रेंज जो है, ठीक है, वहां पर जो पुष्कर वैली है वहां से ओरिजिनेट होती है अजमेर से, तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। तो एक तरीके से यहाँ पर जो सागरमती भी बोला जाता है बेसिकली, तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा डायरेक्ट और इनडायरेक्ट वे में कोई ना कोई क्वेश्चन आप लोगों से निकल कर यहाँ पर आएगा, जिस तरीके से आप लोग समझ पाओगे, ठीक है। तो बेसिक आप लोग समझ सकते हैं, तो आंसर यहाँ पर इसका डी हो गया। तो टॉपिक को ऐसे तैयार करो कि उसकी बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन भी आप लोगों के पास में रहे और कोई कंफ्यूजन आप लोगों को देखने को नहीं मिले।
अब ये ऐसा ही क्वेश्चन यहाँ पर 2015 में UPSC के द्वारा पूछा गया। कहने के लिए तो आप लोगों को ये लगेगा इसके बारे में कि यार यहाँ पर ये कहाँ से इसमें अरावली रेंज आ गई, ठीक है, पर अभी आप लोगों को अरावली रेंज में इसमें से निकाल के दिखाऊंगा, नहीं है अरावली रेंज की चोटी पकड़ के खींचूंगा तब पता चलेगा। पहले बोला गया कि यहाँ पर जो पिलग्रिमेज है यानी कि तीर्थ स्थान है और लोकेशन आप लोगों को बतानी है। बोला गया यहाँ पर ये श्रीशैलम, श्रीशैलम जो यहाँ पर बोला गया है ये है बेसिकली नलामल्ला हिल। दूसरा बोला गया ओमकारेश्वर, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा सतमाला हिल। तीसरा बोला गया पुष्कर, ये है बेसिकली कहाँ पर महादेव हिल। तो सही आंसर कौन सा है ये आप लोगों को बताना है, मैच करना, ठीक है। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है तो ये आप लोगों को बताना है, कौन सा पेयर जो है वो करेक्टली मैच यहाँ पर कर रहा है। तो इसका आंसर आप लोग दीजिए, देखता हूँ कौन आंसर देता है। वीडियो को पॉज करिए थोड़ी देर के लिए और आंसर दीजिए। तो आंसर क्या है यहाँ पर, आंसर इसका ये हो गया, यानी कि फर्स्ट सही है यहाँ पर। अगर पुष्कर वैली के बारे में बात करें तो ये अरावली हिल रेंज में आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। श्रीशैलम हो गया यहाँ पर आप लोगों का ये इधर, ठीक है, आंध्र प्रदेश, ओमकारेश्वर हो गया मध्य प्रदेश के अंदर में। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। तो आंसर यहाँ पर आप लोगों को ए देखने को मिल गया। तो बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन अगर थोड़ी सी आप लोग तैयार करके जाओगे तो इस तरीके से भी आप लोगों से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। कल को कंफ्यूजन ना नहीं यार ये क्वेश्चन कहाँ से बन गया। तो बेसिक इन्फॉर्मेशन को लेकर जाओ यार, हमेशा अच्छा फील करोगे एग्जामिनेशन हॉल में, कोई भी डाउट देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इस तरीके से टॉपिक को तैयार करना है, ओके। और हाँ, एक बच्चा बोल रहा है कि सर डेढ़ घंटे की लगभग वीडियो हो जाती है, इतना करंट अफेयर पढ़ना जरूरी है क्या? <laughs> फिर मैं वही बात बोलूँगा, अभी जो मैंने आप लोगों को पढ़ाया ये करंट अफेयर था क्या? करंट अफेयर तो यहाँ खत्म हो गया था इस वाली स्लाइड के ऊपर, ठीक है। ये करंट अफेयर नहीं है, इनडायरेक्ट में बोला जाए तो आप लोगों का स्टेटिक पोर्शन तैयार करा रहा हूँ बैकग्राउंड में जा जाकर। करंट अफेयर तो यहाँ पर खत्म हो गया था आप लोगों का। ये अरावली रेंज के बारे में जो आप लोगों को बताया करंट अफेयर था, ये सारा करंट अफेयर था। UPSC के क्वेश्चन आप लोगों को बताया करंट अफेयर था। इनडायरेक्ट वे में आप लोगों को UPSC के ओल्ड क्वेश्चन की भी प्रैक्टिस कराई जा रही है, कुछ क्वेश्चन आप लोगों के लिए फ्रेम किए जा रहे हैं तो आप लोगों की वो भी प्रैक्टिस हो रही है। और आंसर राइटिंग प्रैक्टिस तो आप लोगों को डेली टेलीग्राम पर मिल ही रही है। तो ये डेढ़ घंटे में आप लोगों की बहुत सारी पढ़ाई होती है। यहाँ पर करंट करंट नहीं होता है ओनली, अगर आप लोग बोलो कि करंट हो रहा है बस। और क्वेश्चन भी अगर उठाकर देखोगे ऐसे ही एग्जाम में बन रहे हैं, ठीक है। तो करंट थोड़ी ना डेली इतना करंट आ जाएगा कि मैं आप लोगों को पूरे दिन करंट ही पढ़ाता रहूं। अगर करंट पढ़ाने बैठूंगा एक दिन में कितने टॉपिक हो जाएंगे ढंग से, तीन या चार टॉपिक अगर ढंग ढंग के एग्जाम के पॉइंट ऑफ से देखा जाए, इससे फालतू करंट थोड़ी ना होता है। बाकी का जो होता है वो होता है स्टैटिक पोर्शन, और वो एक तरीके से एक अच्छा लेक्चर बनता है जब आप लोगों के लिए प्रॉपर उसकी बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन आप लोगों के सामने रखी जाती है। तो ये रहता है बेसिक पर्पज, ठीक है। तो ऐसा मत बोला करो डेढ़ घंटा तो करंट अफेयर ही पढ़ रहे हैं हम लोग। <laughs> करंट अफेयर डेढ़ घंटा कौन पढ़ाएगा यार, करंट अफेयर अगर ढंग से पढ़ाने बैठे आदमी जरा सी देर में निपटा देगा, ठीक है। तो आप लोग ये समझ सकते हैं। तो आप लोगों के लिए प्रॉपर प्रिपरेशन आप लोगों की कराई जा रही है, एक अच्छी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को प्रोवाइड कराई जा रही है, ठीक है। अगर आप लोग डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं तो पीआईबी के द्वारा काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है यहाँ पर ये, जो कि आप लोग याद रख सकते हैं। इंडियन कोस्ट गार्ड, हमारी कंट्री में जो कोस्टल एरिया है टोटल मिलाकर नौ राज्य आप लोगों को देखने को मिलते हैं, ठीक है। जैसे गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका, केरला पाँच, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल। तो नौ राज्य ऐसे हैं जिनकी कोस्टल बाउंड्री को प्रोटेक्ट करने की बात की जाती है। तो कोस्ट गार्ड काफ़ी अच्छे से रोल प्ले करती है। तो M K three squadron eight four जो यहाँ पर जीरो स्क्वाडन, तो ये कमीशन किया गया है चेन्नई के अंदर में।
जिसको आप लोग यहाँ पर पिक्चर में देख सकते हैं। एक तरीके से यहाँ पर कहीं ना कहीं एक एडवांस लेवल के हमारी कंट्री में जो फोर्स है उनको ये हेलीकॉप्टर मिल रहे हैं। तो इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा यहाँ पर ये स्क्वाड्रन जो कमीशन किया गया ये आप लोग याद रखते हैं। और सबसे अच्छी बात क्या है कि भाई साहब हम लोग अपना माल ना खुद बना रहे हैं, किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है। तो इंडिजिनसली डेवलप मैन्युफैक्चर किए गए हैं एच एल के द्वारा, यानी कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा। तो ये काफ़ी अच्छी बात आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी, जिसकी वजह से इसको अप्रिशिएट किया जा रहा है। तो ये एक तरीके से स्टेट ऑफ आर्ट इक्विपमेंट है, इंक्लूडिंग हाई जो आप लोगों को intensity search light, automatic identification, मतलब एक तरीके से उन्हें कहते हैं कि जितना हम लोग एडवांस बना सकते हैं, अपना माल है जितना अच्छे से बनाएंगे, अपना घर है जितने अच्छे से बनाएंगे, अपना कोई भी प्रोडक्ट हमें बनाना होता है तो जी जान लगा देता है इंसान। कहानी आप लोगों ने सुनी है, वो एक छोटी सी कहानी है कि एक इंसान जो है वो काफ़ी अच्छे बेसिकली स्ट्रक्चर यानी कि घर बनाया करता था, और जब उसका रिटायरमेंट का टाइम आया तो इसके रिटायरमेंट होते होते उसके बॉस ने कहा कि यार एक घर और बना दो। तो वो बोला कि रिटायरमेंट होते होते पीछा नहीं छोड़ रहा है। तो ठीक है, उसने बेमन से जो है वो एक घर जो है लास्ट घर भी बना दिया। पर लेकिन जब वो जाने लगा उस लास्ट घर की चाबी उसके बॉस ने दे दी कि ये घर तुम्हारा था। तो उसको अगर कोई बता देता कि ये तुम अपने लिए बना रहे थे, वो उसको ज़िंदगी का सबसे बेहतरीन घर बनाता। तो ऐसे आप लोग समझ सकते हैं। तो इसलिए कहते हैं कोई भी काम को करो दिल लगा कर करो, क्योंकि आप लोग जो है पता नहीं कब आप लोग किस तरीके से उसका रिजल्ट मिले, तो ये आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। तो ये भी हमारे हेलीकॉप्टर है तो हम लोग दिल लगाकर अपने लिए बना रहे हैं, तो वो बेस्ट होंगे। डे एंड लाइट नाइट में काम करते हुए आप लोगों को नजर आएंगे। बिल्कुल जो आप लोगों ने मूवी देखी है बेसिकली बॉर्डर मूवी, ठीक है, तो उसमें जो दिक्कत थी तो वो दिक्कत नहीं रहेगी अब हमारे पास में, जब हमारे खुद के बने हुए प्रोडक्ट ऐसे रहेंगे, ठीक है। तो इसके बारे में ये पता होना चाहिए, ओके। बाकी यहाँ पर कोस्ट गार्ड कब स्टैब्लिश की गई थी ये आप लोगों को बताना है, और कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर में आती है कोस्ट गार्ड ये आप लोग बताइए, ओके। ये आर्टिकल कवर किया गया है Indian Express के अंदर में, यहाँ पर the Great Barrier Reef in danger, तो ये ऑस्ट्रेलिया के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगा। देखिए दुनिया में सबसे बड़ा जो कोरल रीफ है वो यहाँ पर कोरल सी के आसपास में आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये जो पर्टिकुलर रीजन है ऑस्ट्रेलिया का, तो अपनी कंट्री के कंपेयर में आप लोग यहाँ पर देखते हैं और कई बार मैच करने के लिए भी आप लोगों से पूछा जाता है, तो इसके बारे में एटलीस्ट आप लोगों को जरूर पता होना चाहिए। उसी के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है द ग्रेट बैरियर रीफ के बारे में। तो ऑस्ट्रेलिया के अंदर बोला जा रहा है कि ये डेंजर की कैटेगरी में यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, तो उसी के ऊपर काम करने की बात यहाँ पर की जा रही है। तो ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ पर है? ये है ऑस्ट्रेलिया के अंदर में, और यहाँ पर कोरल सी वाला जो एरिया है इसके ऊपर एक जॉइंट रिपोर्ट प्रस्तुत की गई है जो International Union for Conservation of Nature और यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के द्वारा, कि यहाँ पर जो ये रीजन है ये आप लोगों को एक तरीके से list of world heritage endangered ये यहाँ पर इसको बेसिकली रिकमेंड किया गया है ताकि इसके ऊपर फोकस किया जा सके, क्योंकि एक पर्टिकुलर टेम्परेचर चाहिए होता है। तो ग्लोबल वार्मिंग काफ़ी बड़ा रीजन है, कोरल ब्लीचिंग हो रही है जिसकी वजह से ये खत्म होते जा रहे हैं, और इसी के साथ में क्राउन ऑफ थ्रोन जो यहाँ पर स्टार फिश है ये सब भी आप लोगों को दिक्कत में पड़ते हुए यहाँ पर नजर आएंगे।
तो इसी के चलते यहाँ पर इनके ऊपर फोकस करने की बात की जा रही है। यहाँ पर खासकर वर्ल्ड हेरिटेज सेंटर जो है वो एक तरीके से इमीडिएट सपोर्ट प्रोवाइड कराने की बात कर रहा है, फंड प्रोवाइड कराने की बात कर रहा है ताकि इनको बचाया जा सके। क्योंकि जो ये पर्टिकुलर रीजन है जो कि क्वींसलैंड ऑस्ट्रेलिया के अंदर में देखने को मिलता है, वर्ल्ड का लार्जेस्ट कोरल रीफ है, ये दुनिया में सबसे बड़ा कोरल रीफ है। और अगर ये सुरक्षित रहते हैं, अच्छे रहते हैं, तो इससे ये भी पता चलता है कि समुद्र का एक तरीके से लाइफ कैसे चल रही है, अच्छी है, प्रोटेक्टिव है, या फिर उसमें दिक्कतें आ गई हैं। तो यानी कि ऐसे नहीं कहते, कई बार आप लोगों ने सुना होगा बुजुर्ग लोग जो होते हैं जो मौसम को देखकर, कई सारी चिड़ियाओं को देखकर बता देते हैं कि यहाँ पर बारिश होने वाली है फिर ये सब, तो वही एक तरीके से इंडिकेशन रहता है यहाँ पर, ठीक है। तो ये जैसे घड़ियाल होते हैं वो बताते हैं पानी स्वाप है या फिर यहाँ पर खारा पानी हो गया है, क्योंकि वो अक्सर स्वच्छ पानी में पाए जाते हैं। तो ऐसे आप लोग चीज़ों को अंडरस्टैंड कर सकते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो कि आप लोग यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं। ओके, ये जो पर्टिकुलर आर्टिकल है इससे रिलेटेड मैंने आप लोगों का कल क्वेश्चन वाली वीडियो में क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछा था हॉर्नबिल फेस्टिवल के बारे में। अटेम्प्ट की वो कल क्वेश्चन वाली वीडियो शाम को अपलोड की थी। अक्सर आप लोगों की वो वीडियो जो है वो सैटरडे में शाम को आती है, तो उसको आप लोग अच्छे से एंजॉय कीजिएगा। लास्ट मंथ में सैटरडे को नहीं, पर हाँ मंथली मैंने आप लोगों के लिए प्रोवाइड करा दी थी। वो मंथली तो आती आती है, सैटरडे को शाम में जो है कभी कभी ऐसा होता है कि कोई काम होता है उसकी वजह से नहीं होती है वो, पर लेकिन आप लोगों की एक मंथली वीडियो आप लोगों को जरूर देखने को मिलती है जिसमें क्वेश्चन की वीडियो रहती है अलग से और आप लोगों की जो टॉपिक है आप लोगों के वो डिस्कस किए जाते हैं वो अलग से। तो दोनों वीडियो आप लोगों के पास में रहती हैं जिनको आप लोग अच्छे से एंजॉय कर सकते हैं। हॉर्नबिल फेस्टिवल अपने आप में बड़ा ही बेहतरीन फेस्टिवल जो कि नागालैंड में सेलिब्रेट किया जाता है, जो कि हमारी कंट्री में नॉर्थ ईस्ट का एक राज्य है, म्यांमार के साथ में भी बॉर्डर टच करता हुआ नजर आता है। हमारे देश में अरुणाचल प्रदेश, आसाम और मणिपुर के साथ में और नेशनल इंटरनेशनल लेवल पर म्यांमार के साथ में बॉर्डर टच करता है हॉर्नबिल फेस्टिवल सेलिब्रेट करने वाला राज्य है यानी कि नागालैंड। दस दिन का ये फेस्टिवल होता है, समझ सकते हैं आप लोग। यहाँ पर फर्स्ट दिसंबर में यहाँ पर ये चीज़ें जो थी ये स्टार्ट की गई थी, जिसके चलते जी ट्वेंटी की मीटिंग के साथ में चीज़ें स्टार्ट हुई थी और अभी यहाँ पर ये समापन हुआ नागालैंड के अंदर में हॉर्नबिल फेस्टिवल, ये आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। बेसिकली कोई भी ऐसा फेस्टिवल होता है तो यहाँ पर जो ट्राइबल कम्युनिटी कम्युनिटी होती है उनकी कल्चर को दिखाने की कोशिश की जाती है, उनका जो किस तरीके से प्रोटेक्शन या फिर उनका एक तरीके से अपने एरिया में क्या क्या उगाते हैं, खाते हैं, कल्चर एक्सप्रेशन, सॉन्ग, डांस, वो सब चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलती है। यहाँ पर एक चिड़िया है हॉर्नबिल, जो कि आप लोगों को यहाँ पर ये स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा है जो modi जी भी यहाँ पर पहने हुए थे। तो ये पर्टिकुलर एक चिड़िया के नाम पर इस पर्टिकुलर फेस्टिवल का नाम जो है वो रखा गया है, ठीक है। 2000 में ये कॉन्सेप्चुलाइज किया गया और एनुअली सेलिब्रेट किया जाता है और काफ़ी एक तरीके से ना ताम झाम और एक काफ़ी शिद्दत से सेलिब्रेशन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलता है। तो आप अगर आप लोगों को कम से कम पता होना चाहिए हमारी कंट्री में कौन कौन से कल्चर फेस्टिवल्स हैं, ताकि आप लोग उनको अंडरस्टैंड कर सकें और कल को जब आप लोग जाकर बैठो इन एरिया में तो आप लोग यहाँ पर उन चीज़ों को समझ भी सको, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा जरूरी होता है अंडरस्टैंडिंग डेवलप करना, तभी तो आप लोग वहाँ पर कोई सोल्यूशन निकाल पाओगे, है कि नहीं। तो ये है इसके बारे में इन्फॉर्मेशन, तो कन्फ्यूजन आना नहीं है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, कन्फ्यूजन होगा तो उसको दूर कर कर ही आगे बढ़ना है, ओके।
तो आज का लेक्चर जो है वो इतना ही रखते हैं, बाकी चीज़ों को आप लोग रिवाइज कर लेना जो भी पूरे वीक में डिस्कस किया है, चाहे वो आप लोगों के एमसीक्यू हो, चाहे वो आप लोगों की वोकेबलरी हो, या फिर जो पर्सन इंपॉर्टेंट मैंने आप लोगों से पूछे थे वो हो, तो उनके बारे में आप लोग रिविजन कर लेना। अरुणा आसफ अली के बारे में मैंने डिस्कस किया था क्विट इंडिया मूवमेंट के टाइम पर, काफ़ी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है, hoisting the Indian flag in Bombay during the quit India movement 1942, याद रखेगा। और दिल्ली की फर्स्ट मेयर बनी थी 1958 में पोस्ट इंडिपेंडेंट, तो ये भी आप लोगों से पूछा जा सकता है। तो कैसा लगा आज का लेक्चर जरूर बताएगा, और अच्छे से चीज़ों को एंजॉय करना, कोई भी डाउट आप लोगों के मन में नहीं होना चाहिए, अच्छे से चीज़ों को आगे लेकर बढ़ना है, रिवीजन जरूर करना है, revision is the key of success, ये मैं आप लोगों को हमेशा बोलता हूँ, उसमें कोताही नहीं बरतनी है। और इसी के साथ में आप लोगों का गोल है, आप लोगों को ये अचीव करना है, सबके मन में ऊपर उपराव नहीं कहते, ऊपर नीचे चढ़ाव सब चीज़ें होती हैं, तो आप लोग उसको मैनेज कर कर आगे बढ़ना आप लोगों को आना चाहिए। तो ज़िंदगी में आगे बढ़ते रहो दोस्त, और जोश हमेशा हाई रखो, तो हाउस द जोश, तो वो हाई रहना चाहिए। तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलता हूँ, तब तक ध्यान रखिए, बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करार। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।